हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 27 फरवरी को जो गणित का पेपर है, ठीक है, तो आप सभी को जितने भी 27 फरवरी को आने वाले प्रश्न हैं उन सभी प्रश्नों को करा रहे हैं। तो इन सभी प्रश्नों का आप डिटेल में और लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। यहाँ पे इस पेपर को आप देख सकते हैं, यहाँ पे इसका हम संपूर्ण हल आप सभी को कराएंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और एक सेकंड के लिए भी किसी भी प्रश्न को स्किप मत कीजिएगा। हो सकता है कि जिस प्रश्न को आप स्किप करें वही प्रश्न आपको 27 फरवरी के बोर्ड के एग्जाम में क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और आप सभी का समय न गंवाते हुए सीधे आपको प्रश्नों को हल कराते हैं, ठीक है। आप इसके निर्देश के बारे में सभी जान रहे हैं, निर्देश बताने की आपको ज़रूरत नहीं है। अब देखिए यहाँ पे स्टार्ट होता है खंड अ। पहले खंड अ के सभी बहुविकल्पी जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्नों को देखेंगे और हल करके आप सभी को समझाएंगे। आप सभी का जो पहला नंबर का सवाल है ये 100% आपका सवाल आएगा, ठीक है। बस आपको क्या करना है कि हो सकता है कि उसका अंक चेंज करके दे दे, लेकिन आपको 100% ये सवाल देखने के लिए मिलेगा। देखिए आपका प्रश्न क्या है कि यदि लस 26, 156 है, इसका मतलब हुआ कि पहली संख्या है, ये दूसरी संख्या है, ठीक है। जब भी कोष्टक में इस तरह करके देगा तो आप समझ लीजिएगा पहली संख्या ये है, दूसरी संख्या ये है, और इसका लसा दिया है यहाँ पे 156 है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि मसा 26, 156 यानी कि 26 और 156 का मसा क्या होगा। देखिए बहुत ट्रिक्स लगता है, बस सिंपल सा देखिए कि जब यहाँ पे आपका 26 दिया रहे और यहाँ पे 156 दिया रहे, इसी दोनों में से कोई एक लसा या मसा दे देता है, और जो अगला आपसे पूछ रहा है मसा, तो यहाँ पे देखिए 156 दे चुका है, तो आपको क्या होगा 26 बच रहा है, तो आपका लसा के मसा क्या हो जाएगा 26 हो जाएगा। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन यहाँ तक काम नहीं चलता है, आपको सीधे फार्मूला भी बता देते हैं, जिससे फार्मूला याद रखिए, कोई दूसरा अंक दे देता आप कैसे लगाएंगे सवाल को। यहाँ पे देखिए आपका फार्मूला होता है पहली संख्या, ये फार्मूला आपको बार बार बता रहे हैं कि पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या जो होता है संख्या बराबर होता है मसा गुणे लसा, ये होता है फार्मूला आपका, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि आपकी पहली संख्या 26 से 26 रखिएगा, दूसरी संख्या 156 है तो 156 रखिएगा, बराबर करके यहाँ पे आपको लसा दे चुका है तो मसा आपको ज्ञात करना है, तो मसा इसी तरह रहने दीजिएगा, और लसा कितना दिया 156, तो 156 कर लीजिएगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, 156 को पक्षांतर कीजिएगा, तो 26 गुणे 156, 156 पक्षांतर करेंगे 156, देखिए 156 से 156 कट जाएगा तो आपका कितना बचेगा 26, और यही आपका क्या हो जाएगा यहाँ से मसा ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ट्रिक भी बता दी है, जब ऐसे अंकों को मिला लीजिएगा और इस प्रकार से मिले तो आपको सवाल लगाने की भी जरूरत नहीं है, आप सीधे टिक मार दीजिएगा। तो आपको ये बता दिएगा, फार्मूला आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है।
अब देखिए आपके सामने ये सवाल है कि निम्नलिखित में से अपरिमेय संख्या आपको बताना है। तो अपरिमेय संख्या आप सभी को पता है कि जैसे एक पूछेगा तो परिमेय संख्या होता है, दो भी परिमेय संख्या होता है, और जिसका वर्गमूल निकल जाएगा वो भी परिमेय संख्या होता है। देखिए कड़ी 9 का वर्गमूल निकल जाएगा तो ये भी आपको क्या हो जाएगा, परिमेय संख्या हो जाएगा। लेकिन 5 प्लस है, लेकिन यहाँ कड़ी में 3 दिया है तो कड़ी 3 का वर्गमूल निकलेगा नहीं, इसलिए क्या हो जाएगा, अपरिमेय संख्या होगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का आपका तीसरा नंबर का सवाल क्या है, यदि एफ एक्स बराबर दिया है पी एक्स प्लस are, तब एफ एक्स का शून्यक पूछ रहा है आपसे। और यहाँ पे इस प्रकार से सवाल देके आपसे शून्यक पूछे तो क्या किया जाता है, बस आपको जो यहाँ पे दिया रहेगा ना इसको 0 के बराबर दिखा दीजिएगा। तो पी एक्स प्लस are बराबर 0 दिखाइएगा, यानी यहाँ से यक्स का मान ज्ञात करना है। तो पी एक्स बराबर क्या हो जाएगा, आर को पक्षांतर तो माइनस are हो जाएगा, यक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस are by P हो जाएगा। तो ये क्या हुआ आपका शून्यक हो गया। तो ऑप्शन में देखिए माइनस are upon P कहाँ पे दिया है, तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन को लगाते समय भी ध्यान दीजिएगा, माइनस are upon P है तो are minus R upon P ही लगाइएगा। ठीक है, are upon P मत लगा के चले आइएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिए आपका अगला नंबर का जो सवाल कर रहा है चौथा नंबर का, रैखिक समीकरण युग्म 2x minus 3y बराबर 13, 7x minus 2y बराबर 20 के हैं। यानी यहाँ पे बताना है कि एक अद्वितीय हल होगा, दो हल होंगे, अपरिमित हल होंगे या कोई भी हल नहीं होगा। इस प्रकार से सवाल आपसे पूछ रहे। देखिए पहले जो यहाँ पे होगा आपका a1 मान लीजिएगा, ये b1 होगा, ये c1 होगा, यहाँ पे a2 हो जाएगा, ये b2 हो जाएगा, ये c2 हो जाएगा। इसमें अनुपात ज्ञात करते हैं। देखिए a1 upon a2 निकालिएगा, b1 upon b2 निकालिएगा, c1 upon c2 निकालिएगा। ठीक है, देखिए यहाँ a1 का मान 2 बटा के क्या हो जाएगा, a1 बटा के a2, a2 का मान 7 है तो 7 रखिएगा, बराबर b1 का मान कितना है, -3 है तो -3 बटा के 2 हो जाएगा, बराबर c1 का मान कितना है 13, 13 बटा के 20 हो जाएगा। अब देखिए इसका सिंपल रूप भी नहीं होगा और ये तीनों मान आपस में बराबर भी नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब ये हुआ कि is not होगा, ये भी बराबर नहीं तो is not होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा कि ये तीनों मान जब आपस में बराबर नहीं होते हैं तो एक इसका क्या होता है अद्वितीय हल हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे एक अद्वितीय हल मतलब ये इसका ए वाला ऑप्शन सही कीजिएगा। ठीक है, अब देखिए अगला नंबर का सवाल आपका पांचवा नंबर का सवाल क्या है कि रैखिक समीकरण 3x plus 5y बराबर 10, यहाँ x का मान दे चुका है तो y का मान आपसे पूछे। तो इस प्रकार के सवाल को भी आप बहुत सिंपल तरीका से लगाते हैं। बस आपको क्या ध्यान देना है कि जिसका मान यहाँ पे आपको पता रहेगा इसका मान यहाँ पे बस ये समीकरण जो दिया रहेगा यहाँ पे रख के आप हल कर लीजिएगा। चलिए आपको हल करके भी बता देते हैं। पहले सवाल को यहाँ पे लिख लीजिएगा, 3x plus 5y बराबर 10, यक्स का मान कितना दे चुका है तो 2, तो यहाँ पे 3 गुणे यक्स के जगह पे 2 कर लीजिएगा प्लस 5y बराबर 10 कर लीजिएगा। देखिए 3 दूना के 6, प्लस 5y बराबर 10, ठीक है। यहाँ पे 5y हो जाएगा 10, 6 को 5 4 तो -6 हो जाएगा, तो 5y बराबर 10 में से 6 गया 4, y बराबर कितना हो जाएगा 4/5 हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको y का मान पता चला 4/5। ऑप्शन में देखिए 4/5 कहाँ पे, देखिए ऑप्शन को लगाते समय ध्यान दीजिएगा माइनस माइनस प्लस इस तरह करके दिया है, तो आपका मान किस में आ रहा है प्लस में, तो प्लस वाला लगाइएगा, ठीक है। गलती से इसमें से मत लगा दीजिएगा कोई, ठीक है। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन आप सही कर सकते हैं। अगला नंबर सवाल देखिए क्या है आपका छठा नंबर का, यदि समीकरण 2x² plus 3x minus m बराबर 0 का एक मूल, देखिए एक मूल को आपको बार बार सवाल में बता रहे हैं कि जब एक मूल दिया रहता है तो यहाँ पे ये x का मान दिया होता है, इसलिए कि x के पद में है तो x का मान है, तो m का मान ज्ञात करना है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, जैसे सिखा रहे हैं इसी तरह इसको भी आप सिंपल तरीका से लगाएंगे। तो देखिए लगा के बताते हैं आपको। यहाँ पे कितना है 2x plus 3x minus m, देखिए यहाँ पे स्क्वायर है तो स्क्वायर रखिएगा बराबर 0। एक मूल x का मान दिया है तो 2 गुणे -1 का स्क्वायर कर लीजिएगा प्लस 3 गुणे x की जगह -1 माइनस m बराबर कितना है 0 है। तो देखिए -1 का स्क्वायर करेंगे तो 1, 1 का गुणा 2 में करेंगे 2 हो जाएगा, 3 का 1 में करेंगे तो -3 हो जाएगा, इसलिए प्लस का माइनस में गुणा करेंगे तो माइनस, माइनस m बराबर कितना हो जाएगा 0 हो जाएगा। 3 में से 2 घटाएंगे -1 माइनस m बराबर 0, m को इधर कर लीजिए तो -1 बराबर m इधर आ जाएगा, तो m का मान किस में आया -1 आया। ऑप्शन देखिए -1 कहाँ पे दिया है तो ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए सातवां नंबर का सवाल यहाँ पे देखते हैं कि द्विघात समीकरण 2x² plus 11x plus 15 बराबर 0 का विविक्तकर ज्ञात करना है। तो देखिए आप विविक्तर भी बहुत सिंपल तरीका से ज्ञात करेंगे। देखिए यहाँ पे ये ए का मान हो जाएगा, ये बी का मान हो जाएगा, ये सी का मान हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए विविक्तकर बराबर होता क्या है, यहाँ पे विविक्तकर लिखेंगे विकर, ठीक है। विविक्तिकर बराबर फार्मूला होता है b² minus 4ac होता है, ठीक है। b का मान कितना है 11, तो 11 का स्क्वायर कर लीजिए माइनस 4 गुणे ए का मान कितना है 2 है तो 2 कीजिए, सी का मान 15 है तो 15 कर लीजिए। देखिए 11 का स्क्वायर करेंगे तो 121 हो जाएगा माइनस, अब इसका देखिए 15 दुना के 30, 30 और 4 का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा 120। अब यहाँ से घटा लीजिए, 121 में से 120 घटाएंगे तो आपको बचेगा यहाँ पे ए, ठीक है। यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाएगा बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो सातवां का आपका क्या सही हुआ, बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला सवाल है समांतर श्रेणी से, इस सवाल को आप जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए। समांतर श्रेणी x minus 7 और x minus 2 और x plus 3 का 10वां पद पूछ रहा है, क्या होगा। तो इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे, तो देखिए पहले आपको पता होना चाहिए कि प्रथम पद क्या है। प्रथम पद ए बराबर, प्रथम पद को ए से दिखाते, ए बराबर जो पहले लिखा रहेगा यही प्रथम पद होता है, तो x minus 7 हो गया। फिर इसके बाद आप सर्वांतर ज्ञात करेंगे, सर्वांतर सर्वांतर को d से दिखाते हैं, d बराबर होता है, देखिए सर्वांतर जब भी निकालेंगे तो अगले पद में से पिछला पद घटाते हैं, यानी x minus 2 में से क्या करेंगे आप, घटाएंगे कितना को, x minus 7 को। जैसे लगा रहे हैं देखिए आप, जब माइनस जब भी आता है तो जो अक्षर या अंक रहता है उसे कोष्टक में रखिएगा, अन्यथा आपका सवाल गलती हो जाएगा। तो आप कोष्टक में जैसे लिख के हल करें इसी तरह हल कीजिएगा। X minus 2, देखिए कोष्टक के बाहर माइनस का चिन्ह है तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, तो माइनस एक्स हो जाएगा, या माइनस माइनस इसको क्या कर देगा, प्लस कर देगा। देखिए यक्स में से यक्स गया कट जाएगा, 7 में से 2 घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, सिर्फ 5 बचेगा। अब देखिए 10वां पद पूछ रहा है तो पहले यनवा पद का आपको फार्मूला बता देते हैं जिससे आपको फार्मूला याद रहे। यनवा पद, और इसको किससे दिखाते, an से दिखाते हैं, और बराबर ये क्या होता है, a plus n minus 1 into d होता है। यहाँ पे a 10 लिख लीजिएगा, इसलिए कि 10वां पद है, a का मान कितना है, x minus 7, x minus 7 रखिएगा, प्लस इसे कोष्टक में कर लीजिएगा, ठीक है। n के जगह आप कितना रखेंगे, 10 है तो यहाँ पे 10 रखेंगे, माइनस 1 करेंगे, और d का मान 5 है तो 5 कर लेंगे। यहाँ पे देखिए x minus 7 हुआ, प्लस है तो प्लस कीजिए, 10 में से 1 गया 9, 9 को गुणा 5 में करेंगे तो 9 5 45 हो जाएगा। यहाँ पे यक्स, यहाँ पे क्या होगा यक्स, और 45 में से 7 घटा दीजिएगा तो कितना हो जाएगा आपका, प्लस 38 हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 38। तो यक्स प्लस 38 जो होगा आपका क्या हो जाएगा, 10वां पद होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, यक्स प्लस 38। देखिए इसका सही जवाब 38 कहाँ पे है, तो बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था। आप आंसर मिलाते चलिए और लगाते भी चलिए आप लोग। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। यहाँ पे ध्यान दीजिए, यदि an दिया, an का मतलब अभी बताएं कि nवां पद दिया है 5 माइनस 11 n, तब सर्वांतर ज्ञात कीजिए। देखिए सर्वांतर का फार्मूला अभी आप सभी को बताए हैं। देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये होता है आपका nवां पद, ठीक है, ये nवां पद का फार्मूला है। यहाँ पे दिया है कि an बराबर 5 माइनस 11 n, तब सर्वांतर। देखिए n के बगल में जो यहाँ पे गुणा किया, मतलब n के बगल में जो 11 का गुणा किया है यही आपका आंसर होगा, लेकिन यहाँ पे चिन्ह के साथ आप लोग बताइएगा, ठीक है। देखिए फार्मूला में आपका क्या होता है, प्लस होता है, इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे माइनस चिन्ह रहेगा तो आप माइनस चिन्ह बताइएगा, तो यहाँ पे सर्वांतर क्या हो जाएगा, इसको बिना लगाए भी आप बता सकते थे, तो माइनस 11 हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला 10वां नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका, कि y अक्ष से बिंदु 10, 12 की दूरी आपको पूछ रहा है। तो ये भी सवाल आपको कई बार बताए हैं। जो देखिए यहाँ पे जो निर्देशांक दिया रहता है, पहले x का मान होता है, y का मान होता है, ठीक है। जब भी आपसे y का मान पूछता है तो हमेशा x का मान बताइएगा इसमें से, ठीक है। तो यहाँ पे y अक्ष से पूछा है तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि यहाँ पे सवाल आपसे यक्स अक्ष से दूरी पूछता तो क्या बताते, यक्स अक्ष से पूछता तो आप y का मान बताते, ठीक है। इस कंसेप्ट को क्लियर कर लीजिए कि y अक्ष से पूछता है तो यक्स का मान बताते हैं और यक्स अक्ष से पूछता है तो उसमें y का मान बताते हैं। इस कंसेप्ट को आप जरूर क्लियर कर लीजिए। अब देखिए आपके सामने 11 नंबर का सवाल है, इसको कैसे आप लगाएंगे।
यहाँ पे ध्यान दीजिए कि दी गई आकृति में यदि AD का मान दिया है 3, तो देखिए यहाँ पे ये बना है और यहाँ पे अंश में क्या लिखा है, AD का मान 3 लिखा है, तो AD बराबर 3 हुआ। यहाँ पे DB का मान कितना दिया है 5, यहाँ DB है तो ये हो गया आपका 5 हो गया, ठीक है। यहाँ पे AC का मान दिया है 4.8, तो AC का मतलब होता है यहाँ से लेके यहाँ तक ये पूरी दूरी होती है। देख लीजिए यहाँ पे चित्र में AC कितना दिया है 4.8 दिया है और आपसे AE का मान पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे ये भुजा आपको पूरा पता रहे, यानी AC पता है तो यहाँ से आपको AB पूरा पता होना चाहिए, यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा पता होना चाहिए। देखिए इतनी दूरी 5 है, इतनी दूरी कितना है 3 है, तो इन दोनों का योग ही तो AB होगा, तो 5 3 कितना हो जाएगा, ये पूरी 8 हो जाएगा। अब देखिए जब भी इस प्रकार से सवाल पूछे तो आपको बस क्या करना है कि AD बटा के, देखिए यहाँ पे AD बटा के, यहाँ पे AD बटा के पूरा AB भुजा लेंगे बराबर AE बटा के क्या लेंगे, पूरी भुजा आप लें AE बटा के AC लेंगे। अब यहाँ पे मान रख के बस हल कर लीजिए। AD का मान दिया है 3 और AB का मान हो गया 8 और AE का मान कितना हो गया आपका ज्ञात करना है AE अपान AC का मान कितना दिया है 4.8। अब बस तिर्यक गुणा कर लीजिए। चलिए यहाँ पे कर लेते हैं तिर्यक गुणा, इसका यहाँ पे करेंगे तो कितना हो जाएगा 3 गुणे 4.8 हो जाएगा और अपान कितना हो जाएगा, ठीक है 8, और बराबर क्या बचेगा आपका AE है तो AE बचेगा, यहाँ पे क्या बचेगा आपका AE बचेगा, ठीक है। अब देखिए इसको कटा लीजिए, 8 के 8, 8 6 के 48, तो 0.6 हो जाएगा, तो 6 3 18, एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव, 1.8 हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपके सामने अगला नंबर देखिए 12 नंबर का सवाल आप कैसे लगाएंगे कि निम्न चित्र में यदि AT, अब देखिए यहाँ पे T नहीं लिखा तो AT का मतलब ये T हुआ, ठीक है, यहाँ पे आकृति में ये T हो जाएगा। ओ केंद्र वाले वृत्त की स्पर्श इस प्रकार है कि OT दिया है 4 सेंटीमीटर और यहाँ पे OTA दिया है, OTA 30 अंश, तब AT का मान पूछ रहा है, मतलब इसकी दूरी पूछ रहा है। अब देखिए यहाँ पे जो ये त्रिज्या होता है यहाँ पे मिला लीजिएगा। देखिए जब जैसे ही आप त्रिज्या को मिलाएंगे तो यहाँ पे एक कंसेप्ट आप जानते रहिए कि जब भी आपका स्पर्श बिंदु से कोई भी स्पर्श रेखा खींची जाती है तो और त्रिज्या से मिलती हो तो यहाँ पे हमेशा 90 अंश का कोण बनता है, ठीक है। ये 90 अंश का कोण बना, तो अब देखिए कि जब ये 90 अंश का कोण है तो इसका मतलब त्रिभुज OAT क्या हो जाएगा, समकोण त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज। अब देखिए ये समकोण त्रिभुज है, तो अब देखिए ये क्या है आपका कोण दिया है, तो इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, ये हो गया आपका कर्ण, ठीक है, 90 अंश के सामने वाला भुजा ये कर्ण हो गया, और ये क्या कोण के सामने ये लंब हो जाएगा, ये हो गया आपका लंब, ये हो जाएगा आधार। तो यहाँ पे देखिए आपसे AT पूछ रहा है, मतलब आधार पूछ रहा है, तो देखिए यहाँ पे आपको कर्ण पता है, आधार पता है, तो कौन सा फार्मूला लगेगा, कास कास टी बराबर लंब बटा के, लंब नहीं आधार है ना, आधार बटा के कर्ण होता है, इसका फार्मूला आधार अपान कर्ण होता है, ठीक है। यहाँ पे आपका आधार क्या है, AT है, ठीक है, कर्ण क्या है, OT है। देखिए कास टी का मान कितना दिया है, 30 अंश बराबर AT का मान दिया है आपका, ज्ञात करना है, दिया नहीं है। OT का मान देखिए, OT का मान 4 है तो 4 कर लीजिए और इसको हल कर लीजिए। देखिए कास 30 अंश का मान कितना होता है, तो कास 30 अंश का मान होता है करड़ी में 3/2 होता है और यहाँ पे होगा AT बटा के 4, त्रिया गुणा कर लीजिए। देखिए करड़ी 3/2 गुणे 4 हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा AT, 2 1 2, 2 2 के 4, 2 का गुणा करेंगे 2 करड़ी में 3 हो जाएगा। ये हुआ आपका AT का मान और यही पूछा है। चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि 2 कड़ी में 3 दिया कहाँ पे है, तो ऑप्शन में देखिए, ऑप्शन में क्या होगा, सी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, 2 कड़ी में 3, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल को आपको लगाना था। अगला सवाल देखिए 13 नंबर का, यदि 2 cos 3 theta बराबर 1 तो थीटा का मान आपको बताना है। ये भी बहुत सिंपल सा सवाल होता है, बस लगाने का तरीका आपको पता होना चाहिए। देखिए यहाँ पे दिया है 2 cos 3 theta बराबर 1। देखिए तो cos 3 theta बराबर क्या हो जाएगा, 3 थीटा बराबर 1/2 हो जाएगा। अब बताइए कास के रूप में, ठीक है, कास के रूप में क्या बताना है कि 1/2 किसका मान होता है, तो ये होता है कास 60 अंश का मान। तो ये थीटा कास से कास हटेगा तो 3 थीटा बराबर क्या हो जाएगा आपका 60 अंश हो जाएगा। तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा 60/3। अब यहाँ कितने बार में कटेगा, 20 बार में, तो थीटा का मान कितना हुआ आपका 20 अंश हुआ। तो थीटा का मान आपका कितना हुआ 20 अंश। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं 20 अंश दिया कहाँ पे है, इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इस सवाल को ऐसे आपको लगाना था, ठीक है। अब देखिए आपके सामने 14 नंबर का सवाल है। फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और कमेंट में आपको बताइए कि मेरा जो प्रयास है आप लोगों के प्रति कैसा लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए cos square theta plus 1 upon 1 plus cot square theta का आपको मान ज्ञात करना है। तो देखिए इसका मान आप कैसे ज्ञात करेंगे, बस फार्मूला पता होना चाहिए, ठीक है। पहले आपको फार्मूला बता देते हैं फिर सवाल को लगा देते हैं। देखिए यहाँ पे होता है कि 1 प्लस काट स्क्वायर थीटा है, तो यहाँ पे ये फार्मूला किसका होता है, कोसेक स्क्वायर थीटा। कहने का मतलब ये है कि 1 प्लस काट स्क्वायर थीटा जहाँ पे दिया है वहाँ पे आप डायरेक्ट कोसेक स्क्वायर थीटा रख सकते हैं। आप देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, cos square theta plus 1 upon 1 plus cot square theta, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कि cos square theta plus 1 upon 1 plus cot square क्या लिख सकते हैं, कोसेक। यहाँ पे कोसेक लिखिए, कोसेक स्क्वायर थीटा। अब एक चीज़ हमको बताते चलिए आप लोग ठीक है, त्रिकोणमिति पढ़ेंगे तो आपको ये फार्मूला पता भी होगा। 1 अपान कास को क्या लिखा जाता है, साइन, तो साइन लिखेंगे, स्क्वायर है तो इस पर स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ थीटा है तो थीटा है। अब एक चीज़ बताइए, आप लोग ये फार्मूला याद होगा कि cos square theta plus sine square theta को कितना लिखा जाता है, 1। ठीक है, देखिए कितना सिंपल सा सवाल था, तो इसका आंसर कितना होगा आपका, 1 हो जाएगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आपके सामने अगला नंबर का सवाल देखिए 15 नंबर का, इसको तो बिना लगाए आप सवाल पढ़ के ही आंसर दे सकते हैं कि इसका आपको कई बार सवाल को इस बताए ना। यदि मीनार की ऊंचाई, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ऊंचाई एवं उसकी छाया की लंबाई, देखिए यहाँ पे छाया की लंबाई एक समान हो तो सूर्य का उन्नयन कोण आपको बताना है। देखिए एक चीज़ ध्यान दीजिए कि जब मीनार की ऊंचाई और छाया की लंबाई दोनों आपस में बराबर हो तो उस कंडीशन में आपका कोण जो बनता है, उन्नयन कोण हमेशा 45 अंश का बनता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन इस सवाल को आपको लगा के बता देते हैं, ठीक है, लगा के जानते रहेंगे तो हो सकता है कि इसके जगह पे कोई दूसरा सवाल आपको दे दे। अब देखिए जब भी इस प्रकार का सवाल पूछे तो देखिए ये होता है मीनार और यहाँ पे होता है सूर्य मान लीजिए, और इसका जब सूर्य का इस किरण पड़ेगा तो इसकी छाया बनेगा, तो जितना लंबाई है इतना ही इसकी परछाई बना है, तो इसको इस प्रकार से मिला लीजिएगा। यदि मीनार की ऊंचाई को यक्स मानते हैं तो इसकी छाया की लंबाई भी यक्स होगा, क्योंकि यहाँ पे दिया है कि एक समान है, जितनी लंबाई इसकी है उतना ही छाया की बन रही है। यहाँ पे उन्नयन कोण पूछने का मतलब कि नीचे से आप देख के देख रहे थे, यहाँ थीटा का मान पूछ रहे हैं। देखिए tan theta बराबर कितना होता है आपका, लंब बटा के क्या होता है आधार, लंब बटा के आधार होता है, तो लंब यक्स है, आधार कितना है यक्स है, तो यक्स बटा के यक्स कर लीजिए, यक्स से यक्स कट जाएगा तो tan theta बराबर कितना हो जाएगा आपका, 1 हो जाएगा। अब ये किसका मान tan के रूप में 1 होता है, तो आप सभी को पता हो है कि tan 45 अंश का मान होता है, यह tan से tan हट जाता है तो थीटा बराबर कितना होगा, 45 अंश हो जाएगा। देखिए आपको लगा के भी समझा दिए, बिना लगाए भी आपको सवाल में इस तरह ऑप्शन मिल जाए तो आपको इस तरह लगाना है, 45 अंश लगा दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए 16 नंबर का जो सवाल है कि एक घड़ी की मिनट की सुई की लंबाई कितना है, 14 सेंटीमीटर। एक मिनट में सुई द्वारा रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। आपको यहाँ पे क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखिए कैसे लगाएंगे, सवाल सिंपल सा है, बस आपको समझने की देरी है। देखिए पूरा डिटेल में सवाल आपको समझाते हैं। जैसे मान लीजिए एक घड़ी है, यहाँ पे क्या है, केंद्र है, केंद्र से ही लगा क्या होता है आपका सुई होता है, तो ये सुई ऐसे मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा आपको, पहले नंबर समझिए कि जो सुई है सुई की लंबाई त्रिज्या हो जाएगा, तो आर बराबर आपको तो पहले पता चल गया कि 14 सेंटीमीटर है, ठीक है। देखिए एक चक्कर लगाएगा तो मिनट के रूप में दिया है, तो एक चक्कर लगाएगा ये तो कितने मिनट का कोण बनाएगा, मतलब कितने अंश का कोण बनाएगा। तो आप सभी को पता है कि जब एक वृत्त पे एक चक्कर लगाया जाता है तो 360 अंश का कोण बनाता है। ये जो 360 अंश का कोण बना रहा है कितने मिनट में, तो 60 मिनट में बना रहा है। कितने मिनट में, 60 मिनट में। तो आपको एक मिनट का ज्ञात करना है तो एक मिनट में कितने अंश का कोण बनाएगा, तो एक मिनट में आपका हो जाएगा और 60 को पक्षांतर के लिए बटा में 60, 0 से 0 कट जाएगा, 6 एकम 6 6 के 36। कुल मिला के 1 मिनट में जो कोण बनाया जाएगा कितने अंश का कोण बनेगा, 6 अंश का कोण बनेगा। यहाँ पे क्षेत्रफल आपसे पूछ रहा है, यानी कि त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल पूछ रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल भी याद रखिएगा, आपको बताते हैं। त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल बराबर होता है थीटा बटा के 360 गुणे पाई आर स्क्वायर, इसलिए कि वृत्त के आकार का है तो वृत्त का पूरा लगेगा। चलिए यहाँ पे हल करते हैं। थीटा का मान 6 है और 360 कर लीजिए यहाँ पे गुणे पाई का मान कितना रखेंगे 22 बटा के चलिए 7 रख लेते हैं। आर का मान कितना 14 है तो 14 का स्क्वायर कर लेते हैं और बस इसी को आपको हल करना है। देखिए 6 एकम 6, 6 6 के 36 हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कितना हो जाएगा 14 के स्क्वायर है तो यहाँ पे ध्यान दीजिए 1 बटा के 60 गुणे 22 बटा के 7 गुणे 14 के स्क्वायर मतलब 14 गुणे 14 हो जाएगा, ठीक है। 7 के 7, 7 दूना के 14, 2 एकम 2, 2 3 30 बार कटेगा। फिर देखिए आपका 2 से कट रहा है तो देखिए 2 एकम 2, 2 एकम 2, 15 बार में कट जाएगा और कोई अंक नहीं कट रहा है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको, यहाँ पे लिखते हैं अंश में कितना बच रहा है 11 बच रहा है, यहाँ पे 14 बच रहा है, बटा में नीचे हर में देखेंगे तो सिर्फ 15 बच रहा है। यहाँ पे 11 का 14 में गुणा कीजिए तो देखिए 11 44 हासिल 4, 11 के 11 11 4 15 बटा के 15, ठीक है। अब यानी कि 154 बटा के 15 है तो देखिए ऑप्शन में कहीं बटा में तो दिया नहीं है तो इसका क्या करेंगे भाग देंगे, ठीक है। चलिए आपको भाग दे के बता देते हैं, यानी कि 15 का भाग दीजिएगा 154 में, 15 का भाग 154 में, देखिए 15 का 15 कट जाएगा, 4 उतारेंगे भाग नहीं जाएगा तो यहाँ पे एक जीरो लगाइएगा तो जिससे यहाँ पे एक क्या हो जाएगा मतलब एक अंक उतारने के बाद यहाँ पे लगा दीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे दशमलव लगाइएगा, फिर यहाँ पे जीरो बढ़ा लीजिएगा। तो देखिए 15 दूना के 30, यहाँ 45, 15 दूना के 30। अब देखिए 10.2 के नियर अबाउट कौन दिया है, तो देखिए 10.2 यहाँ पे दिया है कि नहीं दिया है, इसके आगे आपको भाग देने की जरूरतें नहीं है, ठीक है। इसलिए कि यहाँ 10.5 दिया है तो 10.7 ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता है, तो कौन सा ऑप्शन होगा, ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप बिना भाग दिए भी इस सवाल को पूरा लगा सकते हैं जैसे आपको समझाए हैं, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए 17 नंबर का सवाल कह रहा है कि 10 सेंटीमीटर भुजा वाले दो घन के सिरों को जोड़ा जाता है, इस प्रकार प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल आपको पूछ रहा है। देखिए इसका मतलब क्या है, बस समझ लीजिए, पूरा डिटेल में समझा देते हैं, जिससे लॉन्ग क्वेश्चन भी आपको पूछा जा सकता है ये वाला सवाल। देखिए इस सवाल में आपको करना क्या है, ठीक है, बस ध्यान दीजिएगा, इसमें बहुत ज़्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना है। बस देखिए जैसे एक दो ये घन है, ठीक है, ये क्या है आपका घन है, समझ लीजिए इस सवाल को, ये आपका क्या है घन है। फिर एक घन और बना है इस तरह से, ठीक है, ये क्या बना है इस तरह से एक घन और बना है, इन दोनों घनों को क्या करा है सवाल में कि दोनों घनों के सिरों को जोड़ा जाता है। सिरों का मतलब इसके आधार को सिर्फ जोड़ा जा रहा है, तो एक घनाभ बन रहा है, इस तरह बन रहा है, ठीक है। इस तरह क्या बन रहा है, एक घनाभ बन रहा है, इस तरह एक घनाभ बन जा रहा है, ठीक है। तो इन दोनों को जोड़ा जा रहा है। तो देखिए इसकी 10 सेंटीमीटर भुजा दिया है, तो इसका मतलब 10 सेंटीमीटर इसकी लंबाई होगा, तो चौड़ाई भी 10 होगा, उसकी ऊंचाई भी घन की सभी भुजाएं बराबर होता है। इसी तरह 10 ये होगा, 10 ये होगा, 10 ये होगा। लेकिन जब घनाभ में जोड़ा जाता है, इसके सिरों को जोड़ा जाएगा तो इसकी लंबाई में वृद्धि हो जाता है, यानी कि 10 और प्लस 10 हो जाएगा। इस तरह ये 10 10 हो जाएगा। लेकिन इसकी जो ऊंचाई रहेगा और इसकी जो चौड़ाई रहेगा एक समान रहेगा, यानी 10 ये होगा तो 10 ये हो जाएगा। बस यहाँ पे आपको यही समझना था। 10 10 कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा ना। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या है कि घनाभ लिखिएगा, घनाभ, घनाभ की लंबाई देखिए लंबाई को यल से दिखाते हैं, तो लंबाई कितना हो जाएगा आपका 20 हो जाएगा। चित्र जब बना देंगे तो हर चीज़ लिखने की जरूरत नहीं है, ये बहुविकल्पी में है तो इतना बस आपको समझाने के लिए बताएं हैं, लेकिन आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि चित्र बनाए इस सवाल में, बहुविकल्पी प्रश्न में नहीं बनाइएगा, लेकिन यही दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में आ जाता है तो इसका चित्र जैसे बनाए इस तरह बना के लगा दीजिएगा। यल बराबर 20 हुआ सेंटीमीटर, ठीक है, और इसका चौड़ाई कितना हुआ, तो चौड़ाई आपका 10 हुआ, 10 सेंटीमीटर, और इसकी ऊंचाई कितना हुआ, तो ऊंचाई इसका 10 ही है, 10 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है, तो यहाँ पे फार्मूला याद रखिएगा, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर फार्मूला होता है 2 कोष्ठ में LB plus BL plus HL होता है, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे देखिए मान रख लीजिए, यल का मतलब 20, यल का मतलब 20 हुआ, बी का मतलब 10 प्लस, देखिए इस फार्मूला थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा, LB plus BH होता है और HL होता है, ये फार्मूला होता है। तो यहाँ पे 10 हो जाएगा प्लस एच का मान 10, एल का मतलब 20, ठीक है। और यहाँ बस इसको हल कीजिए, देखिए कैसे हल करेंगे, 2 कोष्ठ में इसका गुणा करेंगे तो 200 हो जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पे देखिए आपको क्या रहेगा, 10 गुणे क्या हो जाएगा, यहाँ पे 10 गुणे 10 भूल गए हैं, ठीक है, 10 गुणे 10, यहाँ पे 10 100 हो जाएगा और प्लस इसका करेंगे तो कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। यहाँ पे 2 गुणे सबको जो 200 200 400 1 500, 500 हुआ। अब गुणा कर लीजिए तो ये कितना हो जाएगा, 1000 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्षेत्रफल हमेशा स्क्वायर में होता है, ये मात्रक भी आप ध्यान रखिएगा। तो इस सवाल को आप जरूर ऐसे लगाइएगा और ये फार्मूला जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सवाल देखते हैं, 1000 सेंटीमीटर स्क्वायर कहाँ पे दिया है, तो ये बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। अगला सवाल देखते हैं और ये भी सवाल आपको समझाते हैं।
यदि देखिए यहाँ पे आंकड़े 6, 7, यक्स माइनस 2, यक्स और यहाँ पे 17, 20 आरोही क्रम में लिखे गए हैं तथा इनकी माध्यिका दिया है 16, तो यक्स का मान ज्ञात कीजिए। बहुत सिंपल सा सवाल होता है, लेकिन आपको लग रहा होगा कठिन है, लेकिन बहुत सिंपल है। देखिए आपको लिख के बताते हैं इस सवाल को। 6, 7 यक्स माइनस 2, यक्स, 17, 20। और यहाँ पे बस एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, पूछा क्या है, माध्यिका। माध्यिका पूछेगा तो देखिए पहले पद की संख्या ज्ञात कीजिए, 1 2 3, देखिए ये 1 हुआ, 2, ये पूरा एक पद है ना, तो 1 2 3 4 5 6। जब 6 पद मिलेगा तो आप 2 पद इधर छोड़ दीजिएगा, 2 पद इधर छोड़ दीजिएगा, और जो ये 2 पद जो बीच में मिलेगा ये क्या हो जाएगा, माध्यिका। देखिए इसका माध्यिका जो होगा, माध्यिका इन दोनों का योग कीजिएगा, यक्स माइनस 2 प्लस यक्स कीजिएगा, अपान 2 का भाग दे दीजिएगा, ठीक है। और माध्यिका कितना दिया है 16, तो यहाँ पे 16 लिख लीजिए, माध्यिका की जगह 16। यक्स यक्स कितना हो जाएगा 2 यक्स और माइनस 2 अपान कितना हो जाएगा 2, 2 का गुणा तिर्यक कर लीजिएगा, 2 का 16 में करेंगे 32 हो जाएगा, बराबर यहाँ पे कितना हो जाएगा 2 एक्स माइनस 2, 2 को क्या कीजिएगा पक्षांतर कर लीजिएगा, तो यहाँ पे 32 ये माइनस है तो इधर आके प्लस हो जाएगा 2, यहाँ पे 2 यक्स, तो 32 2 कितना हो जाएगा 34, यहाँ पे होगा 2 यक्स। आपको यक्स का मान ज्ञात करना है तो 2 का पक्षांतर कर लीजिए, 34 बटा के 2 हो जाएगा, यक्स हो जाएगा। अब 2 से भाग दे दीजिएगा, तो 2 से भाग देंगे तो 17 बार में कटेगा, तो ये हुआ 17, ठीक है। तो यक्स का मान आपका कितना हुआ, यक्स का मान आया आपका 17। तो इस प्रकार से सवाल आपको मिले माध्यिका वाला, तो जैसे समझाए हैं आधा पद इधर आधा पद इधर, और लिख के बीच वाले 2 पद जो बचेंगे उनको जोड़ के 2 का भाग दे दीजिएगा, ठीक है। लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि इसका आरोही या अवरोही क्रम में लिखा है कि नहीं लिखा है। यदि नहीं लिखा होगा तो आपको लिखना पहले पड़ता है, तभी ये फार्मूला लगाइएगा, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन में 17 देखते हैं, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। अगला नंबर देखिए 19 नंबर का, यदि एक घटना की प्रायिकता दिया है P, इसके पूरक घटना की प्रायिकता क्या होगी। इस प्रकार का सवाल जब भी आपको मिले, ये सवाल आपको कई बार करा चुके हैं, और जब भी इस प्रकार सवाल पूछे कि एक घटना घटने की प्रायिकता दिया हो और उसके पूरक घटना पूछे, या इसके अलावा पूछ दे कि घटना न घटने की प्रायिकता, तो हमेशा ऑप्शन याद रखिए 1 माइनस पी, यानी जो घटना घटती है उसको क्या करते हैं एक में से घटा के बताते हैं, तो एक में से घटा के बताएंगे, तो ये सी वाला ऑप्शन आप जरूर इस सवाल में ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अगला 20वां नंबर का देखिए, निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक क्या होगा। बहुलक का मतलब होता है कि जो एक श्रेणी दिया रहेगा इसमें कौन सी संख्या सबसे अधिक बार प्रयोग हुआ है। देखिए इस प्रकार का सवाल आपको देखते देखते आ जाएगा। देखिए क्या है, यहाँ पे 3 दिया है, यहाँ पे 3, देखिए 3 है, 3 है, यहाँ पे भी 3 है, और यहाँ पे भी 3 है, और यहाँ पे भी 3 है। देखेंगे तो यहाँ 3 5 बार आया है, जो कि अन्य संख्याओं से सबसे अधिक बार आया है, तो इसका बहुलक क्या हो जाएगा, 3 होगा। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसको लगाने की भी जरूरत नहीं ऐसे सवालों को।
अब देखिए आपके सामने अब स्टार्ट होता है खंड ब। अब देखिए इस सवालों को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल होता है, बस आपको पता होना चाहिए तरीका, सिंपल तरीका से लगा लेंगे। देखिए पहला नंबर का सवाल है कि सभी खंड जितने भी इसमें खंड दिया होगा सभी आपको करना अनिवार्य है। पहला सवाल क है कि द्विघात समीकरण 4x² minus 12x plus 9 बराबर 0 के मूल गुणनखंड विधि से हल करना है, मतलब कि इसके मूल को ज्ञात करना है, यक्स का मान ज्ञात करना है। अब देखिए जैसे ही इस प्रकार के सवाल आपको मिले तो इस प्रकार के सवाल को आप कैसे हल करेंगे। तो पहले नंबर तो आप सवाल को लिखिएगा यहाँ पे 4x² minus 12x और प्लस 9 दिया है, ठीक है। अब जितने भी ऊपर बहुविकल्पी वाले प्रश्न थे, बहुविकल्पी प्रश्न जैसे हल करना था ट्रिक के माध्यम से कुछ प्रश्नों को बताएं, कुछ को पूरा हल करके बताएं, लेकिन यहाँ पे देखिए आपको कैसे करना है। जब द्विघात समीकरण देगा और वहाँ पे गुणनखंड विधि से हल करने के लिए कहेगा तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसका करेंगे गुणा 4 में, तो 9 चौक को 36 होगा, ये हुआ 36। अब इसको दो ऐसे बराबर भाग में बांटेंगे कि जिसका गुणा करें तो 36 आए और जोड़ने घटाने में कितना आना चाहिए, 12 आना चाहिए, ठीक है। तो अब देखिए संख्या आप सोचिए कौन सा होगा। देखिए इसमें जब संख्या सोचेंगे तो 6 और 6 ही मिलेगा, इसलिए 6 का 6 में गुणा करेंगे 36 हो जाएगा, 6 में 6 जोड़ेंगे तो 12 हो जाएगा। तो यहाँ आप क्या करेंगे, लिखेंगे 4x² minus 6 plus 6x plus 9, ठीक है। जैसे लगा रहे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप लगाइएगा, बस ऊपर प्रश्नोत्तर संख्या थोड़ा ध्यान से लिख के लगाइएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा, 4x² minus 6 का x में हो जाएगा 6x, जब माइनस यहाँ पर आता है तो अंदर का चिन्ह बदल जाता है, प्लस है तो माइनस हो जाएगा, 6x हो जाएगा और प्लस 9 हो जाएगा। अब कॉमन लेते हैं तो देखिए इन दोनों पदों में से कॉमन लेंगे तो देखिए इन दोनों पदों में देखेंगे तो 4 और 6 में से आपका 2 कॉमन है, यहाँ से यक्स कॉमन है, तो यहाँ बचेगा कितना, तो 2 का 4 भाग दिए 2 बार में जाएगा, यहाँ यक्स एक बचेगा माइनस, यहाँ से यक्स निकल गया तो 2 का 6 में देखेंगे 2 3 6 हो जाएगा, ठीक है। माइनस इन दोनों में कॉमन देखिए तो इन दोनों में कॉमन देख रहे हैं तो 3 कॉमन है, 3 का भाग 6 में देंगे 2 बचेगा और यहाँ पे यक्स है तो यक्स हो जाएगा, माइनस यहाँ पे तो अंदर का चिन्ह बदल दीजिएगा, प्लस है तो माइनस लिखिएगा, 3 का 9 में देंगे तो 3 बार में जाएगा। देखिए जब भी गुणनखंड किया जाता है तो ये कोष्टक के अंदर जो संख्या और अक्षर आता है एक समान आना चाहिए, तभी आपका गुणनखंड सही रहता है, या अन्यथा आपका गुणनखंड क्या होगा, गलत होगा, ठीक है। अब यहाँ से देखिए 2x minus 3 इसमें भी कॉमन है तो 2x minus 3 लेंगे तो देखिए यहाँ से बचेगा आपका सिर्फ 2x और यहाँ से क्या बचेगा, माइनस 3 बचेगा। तो देखिए ये क्या करना था आपको गुणनखंड विधि से हल, तो ये और यहाँ पे क्या दिया, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, 0 दिया ना तो यहाँ पे 0 लिखते चलिएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे 0 लिखते चलिएगा आप, ठीक है। अब यहाँ से क्या करते हैं कि 2x माइनस 3 बराबर 0 रखिएगा। यहाँ से हो जाएगा 2x बराबर 3 की इधर पक्षांतर करेंगे 3 हो जाएगा, तो x बराबर कितना हो जाएगा 3 बटा के 2 हो जाएगा। एक मान तो आपको ये मिलेगा, ठीक है, एक मान तो आपको क्या मिल जाएगा, ये वाला मिल जाएगा। अगला गुणनखंड करते हैं, 2x minus 3 बराबर 0, यहाँ से 2x 3 को पक्षांतर करेंगे 3 हो जाएगा, तो x बराबर कितना हो जाएगा 3 बटा के 2। तो ये आपका दूसरा आंसर हो जाएगा, यानी x के दो मान मिलेंगे और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को पूरा आप लगाइएगा, जैसे समझाएं यदि गुणनखंड वाला सवाल आता है तो इसी प्रकार से आपको लगाना है। अगला सवाल देखिए ख नंबर का, कि सिद्ध कीजिए कि करणी में 7 एक अपरिमेय संख्या है। इस सवाल को आपको कई बार बताएं, लेकिन यहाँ पे भी आपको बता देते हैं जिससे आपका रिवीजन हो जाए, ठीक है। चलिए इस सवाल को लगाते हैं, देखिए आप कैसे इस सवाल को लगाएंगे, ठीक है। करणी में 7 एक अपरिमेय संख्या है। पहले नंबर तो आप मानिएगा कि माना, ठीक है, माना, ठीक है, करणी 3 अपरिमेय संख्या सिद्ध करना है, तो यहाँ पे आप मानेंगे क्या, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा मानना क्या है। मानना यही कि करणी 7 जो अपरिमेय है तो इसे आप परिमेय संख्या मानिएगा। यहाँ पे मानिएगा कि करणी 3 एक परिमेय संख्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है। इस तरह मान लीजिएगा। मानने के बाद जब परिमेय संख्या माने हैं तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, करणी कितना है 7 है ना फ्रेंड्स, यहाँ पे 7 रखेंगे ना आप, 3 नहीं रखेंगे 7, यहाँ पे आप 7 रखिएगा, बराबर कितना, इसलिए कि आपको बार बार करणी 3 करणी 3 सिद्ध करा, इसलिए करणी 3 आ गया है, लेकिन 7 है तो 7 रखिएगा, 2 रहेगा तो 2, 5 रहेगा तो 5 यहाँ पर रखिएगा, ठीक है। लेकिन तरीका लिखने का वही रहेगा आपका, क्या लिखेंगे ए अपान बी से लिखिएगा, और यहाँ पे लिखिएगा कि जहाँ ए कामा बी क्या है स अभाज्य संख्या, क्या लिखेंगे इसे स अभाज्य संख्या है, ठीक है। इस तरह से अभाज्य संख्या लिख लीजिएगा और यहाँ नीचे लिख दीजिएगा b is not 0, यानी b का मान कभी भी आपका 0 नहीं हो सकता है। अगला स्टेप क्या रहेगा आपका कि दोनों पक्षों का वर्ग कीजिएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। अब वर्ग चलिए करते हैं, तो करणी 7 का वर्ग कीजिएगा बराबर ए अपान बी का वर्ग कर लीजिएगा, ठीक है। करणी 7 का वर्ग करेंगे तो यहाँ से करणी हट जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा ए स्क्वायर बी स्क्वायर। अब तिरिया गुणा कर लीजिए यहाँ से, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 7 बी स्क्वायर बराबर ए स्क्वायर, ठीक है। अब जैसे ही यहाँ पे ये मिलेगा तो आप लिखिएगा, क्या लिखना है आपको यहाँ पे लिखिएगा, ठीक है, कि ए स्क्वायर, ठीक है, 7 से विभाज्य है, विभाज्य 7 से क्या है, विभाज्य है, ठीक है। इसलिए ए क्या होगा, 7 से जब इसका स्क्वायर विभाज्य है तो स्क्वायर जो नहीं रहेगा, संख्या रहेगा, वो भी आपका क्या होगा, विभाज्य ही होगा, विभाज्य है, होगा लिख दीजिए, होगा, ठीक है। इस प्रकार से लिखिएगा। अब देखिए क्या करना है आपको, पुनः मानना है। अब देखिए पुनः कैसे मानेंगे, पुनः पुनः माना, पुनः माना। अब a बराबर कितना मानेंगे, 7c मान लीजिएगा, 7 है तो 7c मानिएगा, ठीक है। A बराबर 7c। अब लिखेंगे दोनों पक्षों का पुनः वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे वर्ग करेंगे तो यहाँ पे ए स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, 7c का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर 7 के स्क्वायर करेंगे 7 7 49 सी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ होगा कि ए स्क्वायर बराबर कितना हुआ फ्रेंड्स, यहाँ पे थोड़ा सा स्टेप को आप क्लियर कर लीजिएगा, यहाँ पे ये गलत लिख दिए हैं हम। अब देखिए आपको क्या करना है कि जो है ए बराबर 7c माने हैं तो आप यहाँ पे जो समीकरण 1 मान लीजिए और यहाँ पे ए बराबर 7c मतलब ए के जगह पे 7c रख लीजिएगा। अब यहाँ पे लिखिएगा कि समीकरण, ठीक है, स्टेप थोड़ा सा गलती हो गया, समीकरण 1 में ए बराबर 7c रखने पर, चलिए रखते हैं। देखिए 7b square बराबर ए स्क्वायर है, तो यहाँ पे 7b square बराबर ए के जगह कितना रखना है, 7c, तो 7c का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए 7b square बराबर 7 7 49 सी स्क्वायर हो जाएगा। 7 को पक्षांतर कीजिएगा तो बी स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, 49 सी स्क्वायर बटा के 7, 7 से कटेगा 7 बार में, ठीक है। यहाँ पे दिखा दीजिएगा तो बी स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा आपका, 7c square हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, चूंकि लिखेंगे आप कि बी स्क्वायर, ठीक है, बी स्क्वायर कितने से विभाजित है, 7 से, 7 से विभाज्य है, विभाज्य है, इसलिए बी भी क्या होगा, 7 से विभाज्य होगा। देखिए यहाँ पे विभाज्य होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है कि इस वाले को जो माने हैं समीकरण नंबर 1 मान लीजिए, समीकरण नंबर देखिए 1 पहले मान चुके थे, इसे 2 मान लीजिएगा और इसे कितना मानिएगा, 3 मान लीजिएगा। तो यहाँ पे लिखिएगा समीकरण 1, समीकरण 2 और 3 से, यहाँ पे क्या लिखेंगे, समीकरण 2 तथा समीकरण 3 से। देखिए इस समीकरण से जब आप देखेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, 7 से, देखिए 7 से दोनों संख्या क्या है, 7 से आपके जो ए है और बी है, ठीक है, 7 से ए और बी का एक गुणनखंड हो जाएगा। ये 7 जो होगा ए और बी का क्या हो जाएगा, गुणनखंड, गुणनखंड होगा। ठीक है, चलिए अगले पेज पे इसको लिखते हैं। देखिए इसके नीचे आप लिखिएगा, क्या लिखना है आपको कि जबकि हमने प्रारंभ में माना था कि ए कामा बी सअभाज्य संख्या है, सअभाज्य संख्या है, ये जो कि माने थे आप, ठीक है। ए बी क्या सअभाज्य माने थे, सअभाज्य कोई भी संख्या रहता है उसका कोई भी उभयनिष्ठ गुणनखंड नहीं होता, इस चीज़ को आपको पता होना चाहिए। ए और बी क्या सअभाज्य है, लेकिन यहाँ पे 7 क्या हो जा रहा है, ए बी का एक गुणनखंड हो रहा है। ठीक है, तो इसके लिए क्या हो जाएगा कि अतः लिखेंगे कि हमारी परिकल्पना जो है, हमारी परिकल्पना गलत है, यानी कि जो ऊपर आप माने थे परिमेय संख्या, तो ये परिकल्पना क्या है, गलत है, गलत है। ठीक है, इसलिए लिख लेंगे, इसलिए करणी में 7 क्या होगा, एक परिमेय संख्या, एक अपरिमेय संख्या होगा, अपरिमेय संख्या होगा। ठीक है, तो पूरा इस तरह आप सवाल को तैयार कर लीजिए। देख लीजिए एक बार सवाल को पूरा यहाँ डिटेल में देख सकते हैं कि कैसे कैसे आपको लिखना है। ठीक है, तो इस तरह आप क्या कीजिएगा, पूरा इस तरह स्टेप बाय स्टेप लिखिएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको बता देते हैं, आप सवाल में आपसे करणी 2 कहें, करणी 3 आ जाए पेपर में, या करणी 7 आ जाए, या करणी में 5 आ जाए, ठीक है, इन तीनों में से कोई भी संख्या आपका आ जाता है अपरिमेय संख्या सिद्ध करने के लिए, तो जैसे ही स्टेप बताएं बस स्टेप में सेम टू सेम यही स्टेप लिखना है, बस 7 की जगह पे 2 लिखना पड़ेगा, 7 की जगह पे 3 या 7 की जगह पे 5, बस आपको सिर्फ अंक में बस इतना ही चेंजिंग करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल देखिए क्या है आपका। ठीक है, देखिए आपका ख का तो हो गया सवाल हल। अगला सवाल ग का देखिए, यदि tan A plus B बराबर 1 तथा tan A minus B बराबर 1/3, तो ए और बी का मान आपको बताना है। इस प्रकार के सवाल आप कैसे लगाएंगे, देखिए जैसे समझाएंगे वैसे लगा दीजिएगा। यहाँ पे देखिए कि आपका सवाल जो दिया है क्या दिया है, tan A plus B बराबर 1 है। तो आप एक चीज़ बताइए कि tan के रूप में किसका मान 1 होता है, तो ये होता है, देखिए किसका होता है, tan A plus B बराबर tan कितने का होता है, tan 45 अंश का मान 1 होता है, तो 1 के जगह पर tan 45 रख लीजिएगा। tan से tan ये हट जाता है, तो a plus B बराबर कितना हो जाएगा आपका, a plus B बराबर 45 अंश। और इसको समीकरण नंबर आप 1 मान लीजिए, क्या मानेंगे, इसे 1 मान लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा देखिए आपको क्या दिया है, इसके अलावा दिया है कि tan A minus B बराबर कितना दिया है, 1 बटा के रूट में 3 दिया है। अब इसका बताइए कि tan के रूप में किसका मान होता है, तो आप सभी को याद होगा ये मान कि tan A minus B जो होता है tan कितने का मान होता है, tan 30 अंश बराबर होता है 1 बटा के कड़ी 3, तो 1 बटा कड़ी 3 के जगह पर हम tan 30 रख सकते हैं। ये tan से ये tan हट जाएगा, तो a minus B बराबर कितना हो जाएगा आपका 30 अंश। ये समीकरण नंबर 2 मान लीजिए, क्या मानेंगे, समीकरण नंबर 2। तो समीकरण 1 और 2 को एक जगह रख के हल कर लीजिए और आपका आंसर ये आ जाएगा, ठीक है। देखिए आप कैसे हल करेंगे, तो a plus B बराबर 45 अंश, ये समीकरण नंबर आपका 1 है। A minus B बराबर कितना हो जाएगा 30 अंश, ये समीकरण नंबर 2 है। इन दोनों समीकरणों को हल कीजिए। तो देखिए वज्र गुणनखंड विधि से इसको हल करके बता रहे हैं आपको। इसमें से एक अक्षर आपको हटाना पड़ता है, तो यहाँ पे देखिए प्लस है माइनस है, जब प्लस माइनस है तो बी बी से हट जाएगा। यहाँ पे क्या लिखेंगे, जोड़ने पर, क्या लिखेंगे, जोड़ने पर। जब जोड़ने पर लिखेंगे तो ए ए जुटेगा तो कितना हो जाएगा, 2a हो जाएगा, और बी में से बी गया तो ये कट जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जोड़ लीजिए तो यहाँ पे 5 होगा और 4 3 कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा, 75 अंश हो जाएगा, ठीक है। देखिए ए का मान कितना हो जाएगा, तो ए का मान यहाँ से आपका आएगा 75 अंश बटा के 2, 2 में 2 का 75 भाग देंगे तो 37 दशमलव कितना आ जाएगा, 5 अंश। तो ए का मान इतना आया। अब इस ए का मान चाहे समीकरण 1 चाहे समीकरण 2 किसी में रख लीजिएगा। तो चलिए लिखते हैं समीकरण 1 में ए बराबर 37.5 रखने पर चलिए रख लेते हैं। देखिए पहले समीकरण को लिख लेते हैं, a plus B बराबर 45 अंश। समीकरण को जरूर लिखिएगा और दिखा दीजिएगा कौन सा समीकरण में रख रहे हैं आप। ए का मान कितना है 37.5 प्लस बी बराबर कितना हो जाएगा 45 अंश हो जाएगा। यहाँ पे बी बराबर कितना होगा 45 माइनस 37.5। अब इसको घटा लीजिएगा। देखिए 45 में से घटाने तो घटाने का भी तरीका बता देते हैं कि यहाँ पे 45 से कैसे घटाएंगे। यहाँ 37 है, 37 दशमलव कितना है 5 है, इधर दशमलव लगा लीजिएगा, यहाँ पे जीरो कर लीजिएगा। 0 में से 5 तो घटेगा नहीं, तो 10 हासिल लेंगे, 10 में से 5 गया 5, यहाँ दशमलव यहाँ बच जाएगा आपका कितना 4, तो 14 में 7 गया 7 हो जाएगा, यहाँ बचेगा 3, 3 में से 3 गया, ठीक है, कितना हो जाएगा यहाँ पे। देखिए यहाँ बी का मान कितना है 7.5 आया, 7.5 अंश। अब देखिए आंसर कैसे लिखेंगे, तो आंसर लिखिएगा इस तरह कि ए बराबर कितना आया आपका 37.5 और बी बराबर कितना आया है 7.5। इसको चाहे तो आप इस तरह पेन से घेर भी दीजिएगा, जिस एग्जामिनर का नज़र सिर्फ इसी प्रश्न पर पड़ जाए, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। चलिए अब अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिए।
आपका ग प्रश्न हो चुका है। घ नंबर का प्रश्न देखिए, बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहां ए बी एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दिया है 2, -3 है, तो बी का निर्देशांक आपसे पूछ रहा है। इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे? सिंपल सा सवाल ये भी, बस आपको समझाते हैं, एक बार देख लेंगे तो आपको ये सवाल समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे आपको बताते हैं, घ नंबर का है तो पहले नंबर तो यहाँ पे क्या क्या है कि वृत्त का है, तो पहले एक नंबर वृत्त बना लीजिएगा। चलिए इस तरह वृत्त बना लेते हैं थोड़ा सा बड़ा सा, जिससे आपको समझ में आए। जब भी वृत्त बनता है तो इसका एक केंद्र होता है, ये केंद्र होगा, केंद्र को ओ मान लीजिए और यहाँ से इसको मिलाएंगे तो ये व्यास हो जाता है। इसका नाम ए रख लीजिए, इसका नाम बी रख लीजिए। ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, ए बी वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दिया है 2, -3। देखिए केंद्र का निर्देशांक दिया है 2, तो देखिए केंद्र है तो इसका निर्देशांक कितना है 2, -3 है। ठीक है, फिर इसके बाद क्या है कि बी का निर्देशांक दिया है 1, 4, तो 1, 4 कर लीजिएगा। यहाँ ए का निर्देशांक पूछ रहा है आपसे, तो ए का निर्देशांक क्या करेंगे, x, y मान लेंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपका जो चीज़ दिया है इसको देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, ए का निर्देशांक दिया है तो ये पहले बताइए कि जो ओ बिंदु है ए बी का एकदम मध्य बिंदु होता है ना, यानी कि मध्य बिंदु का निर्देशांक वाला फार्मूला लगाएंगे। यहाँ से आप क्या कीजिएगा कि x1 बराबर, देखिए इसको x1 मान लीजिएगा, ये y1 होता है, ये x2 होता है, ये y2 होता है, और ये कैपिटल X और कैपिटल Y मान लीजिएगा। ठीक है, इस तरह आपको मानना है। और यहाँ पे मानने के बाद चाहे तो यहाँ पे दिखा सकते हैं x1 बराबर ये x माने हैं, y1 बराबर क्या माने हैं, y माने हैं। इसके अलावा कैपिटल X बराबर क्या है आपका 2 है, और कैपिटल Y बराबर कितना है -3 है। इसके बाद x2 कितना है आपका, x2 1 है, और y2 कितना है आपका 4 है। अब देखिए मध्य बिंदु अदम होता है तो मध्य बिंदु का फार्मूला भी आप ध्यान दीजिए कि मध्य बिंदु का फार्मूला क्या होता है। तो ये होता है मध्य बिंदु, ठीक है, मध्य बिंदु का निर्देशांक बराबर, अब देखिए कैपिटल एक्स कामा वाई, यहाँ पे फार्मूला होता है कि x1 plus x2 बटा के 2 कामा y1 plus y2 बटा के 2, ये फार्मूला होता है। अब बस यहाँ पे क्या करेंगे, आप मान रख लीजिए। कैपिटल एक्स का मान कितना है, तो कैपिटल एक्स का मान 2 है, तो चलिए यहाँ से लिखना स्टार्ट करते हैं। तो 2 कामा और कैपिटल -3 है बराबर x1 का मान कितना है, तो x1 का मान x है और x2 का मान कितना है 1 है, तो 1 कर लीजिए बटा के 2 कामा y1 का मान y है और y2 का मान कितना है 4 है, तो 4 कर लीजिए बटा के 2 कर लीजिए। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे निर्देशांक को तुलना किया जाता है, मतलब ये पूरा जो मान होता है, एक बार बता देते हैं कि जो पूरा मान होता है कैपिटल एक्स का होता है, ये जो पूरा मान आता है कैपिटल वाई का। और यहाँ पे तो आपको पता है कि कैपिटल एक्स है और वाई है, तो कैपिटल एक्स से कैपिटल एक्स का तुलना किया जाता है और वाई से वाई का तुलना किया जाता है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि दोनों पक्षों की तुलना करने पर क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों की तुलना करने पर। जब तुलना करेंगे तो क्या हो जाएगा, 2 बराबर आएगा यक्स प्लस 1 बटा के 2। पहले इसको हल कर लेते हैं, 2 का तिरिया का गुणा करेंगे 2 दूना के 4 हो जाएगा, यक्स प्लस 1 हो जाएगा। एक को पक्षांतर करेंगे 4 माइनस 1 बराबर यक्स, 4 में से 1 घटाया 3, तो यक्स का मान कितना आया आपका 3 आया। चलिए इसको घेर लेते हैं इस तरह। फिर इसके बाद देखिए आपको क्या हो जाएगा कि y का y से तुलना तो माइनस 3 बराबर कितना हो जाएगा y plus 4 बटा के 2, तिरिया गुणा कर लीजिए। जब तिरिया गुणा करेंगे तो 2 का इधर का तो 2 तिहाई 6 हो जाएगा, यहाँ पे y plus 4 हो जाएगा, 4 को इधर कर लीजिएगा तो माइनस 6, ये इधर आएगा तो माइनस 4 बराबर y हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस 10 y हो जाएगा। तो y का मान आपको इतना मिल गया, ठीक है। इस प्रकार सब आंसर कैसे लिखेंगे, तो आंसर लास्ट में लिखिएगा आप कि बिंदु ए का निर्देशांक कितना हो जाएगा, बिंदु ए का निर्देशांक क्या माना था आप, यक्स कमा वाई था। अब यहाँ पे बस मान रख लीजिए कितना, यक्स की जगह पर 3 है, वाई की जगह पर माइनस 10 है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से पूरे सवाल को इस तरह आपको बोर्ड के एग्जाम में यदि सवाल आता है तो इस प्रकार से आप सवाल लगाइएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर का सवाल ध्यान से देखिए क्या है आपका, घ का तो हो गया, यहाँ पे अंगे वाला देखिए, ठीक है। यहाँ पे दिया है कि निम्न आंकड़ों का यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या पूछा है आपसे, माध्यिका ज्ञात करना है, ठीक है। जब भी इस प्रकार का सवाल दे तो आप देखिए इस सवाल को लगाएंगे कैसे, ठीक। अब यहाँ पे आपको जो दिया है यहाँ पे लिखिएगा वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल लिखने के बाद इसके मान को पहले लिख लीजिएगा, 0 से 10 है तो 0 से 10 के बीच, और 10 से 20, और 20 से 30, ठीक है, 30 से 40 से 40। लिखते समय ध्यान दीजिए गलती ना हो ना, कि एक बार गलती होगा तो पूरे सवाल आपका गलती हो जाएगा। देखिए 30 से 40, 40 से 50, 40 से 50, ठीक है। इतना करने के बाद अब स्केल से क्या कीजिएगा, इस प्रकार से आप एक लाइन खींच लीजिएगा, ठीक है, ऐसे लाइन खींच लीजिएगा। खींचने के बाद बारंबारता है तो बारंबारता दिखाइएगा, बारंबारता, ठीक है। तो बारंबारता जैसे दिया, क्या दिया है, 8 है, 16 है, 36, 34 और 6 है, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, इस तरह का और लाइन खींच लीजिएगा। देखिए अब इस तरह करने के बाद थोड़ा सा ऐसे आप खींच लीजिएगा जिससे देखने में सवाल अच्छा लगे, ठीक है। जितने सुंदर लिखेंगे उतने अच्छा रहेगा आपके लिए। यहाँ पे अब क्या करेंगे, लिखेंगे देखिए इसमें माध्यिका जब ज्ञात करना होता है तो एक स्टेप आपको ज्ञात करना पड़ता है, वो होता है संचयी बारंबारता। तो यहाँ पे लिखिएगा संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता। अब देखिए संचयी बारंबारता कैसे ज्ञात किया जाता है, तो देखिए ये 8 को सेम टू सेम यहाँ पे उतारा जाता है, इसको यहाँ पे क्या किया जाता है, जोड़ दिया जाता है। तो 16 में 8 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, जोड़ के आप लिखिएगा 24 होगा। और फिर इस 24 को क्या किया जाए, 36 के साथ जोड़ा जाता है, तो 6 4 10, 3 2 5 के 60 हो जाएगा। फिर इसको इसके साथ जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 60 में 34 जोड़ दीजिए, 4 6 3 9 हो जाएगा। फिर इसको इसके साथ जोड़े 94 में 6 जोड़ेंगे तो 100 हो जाएगा। ठीक है, इस तरह आपको यहाँ पे पता चल गया कि ये होगा। अब देखिए आपको स्केल से थोड़ा सा खींच लीजिएगा और इसको आप थोड़ा सा इस तरह घेर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे ये आप घेर लीजिएगा इस तरह। ठीक है, अब घेरने के बाद देखिए आपको क्या करना है। पहला स्टेप में आपको क्या करना रहेगा कि n/2 ज्ञात करना पड़ेगा, n/2। अब देखिए n/2 जो ज्ञात करना है तो n का मान निकलेगा कहाँ से, तो n का मान देखिए यहाँ से निकलता है, ये n का मान निकलेगा। कैसे निकलेगा, बारंबारताओं का योग कीजिएगा, ये जितने भी है बारंबारताओं का योग, देखिए बारंबारताओं के इसमें n से दिखाते हैं, योग कीजिए। तो एक चीज़ ध्यान दीजिए कि इनको जब 8 16 36 34 6 जोड़ेंगे तो आपको जो यहाँ पे संचयी बारंबारता का लास्ट में मिलता है यही मान यहाँ पे आता है, तो 100 हो जाएगा। ठीक है, 100 ही आएगा, जोड़ के एक बार देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, n का मान 100 है तो 100 कर लीजिएगा और बटा में 2 कीजिएगा, यहाँ पे भाग दीजिएगा तो कितने 2 का 100 में देंगे तो 50 आ जाएगा। इतना स्टेप करने के बाद 50। अब इसमें जो संचयी बारंबारता आप ज्ञात किए होंगे उसमें देखेंगे कि आपका, ठीक है, इसमें देख लीजिएगा कि 50 से मतलब 50 से बड़ी संख्या कौन सा है, तो 50 से बड़ा देखेंगे तो 60 ही आएगा। तो आप इसको क्या कीजिएगा कि इस प्रकार से आप घेर लीजिएगा और घेरने के बाद जो जो बता रहे हैं उसको ध्यान दीजिएगा। ठीक है, इस तरह घेर लीजिएगा। घेरने के बाद देखिए ये L1 का मान हो जाएगा, ये L2 का मान हो जाएगा और ये स्मॉल f का मान हो जाएगा, और इसके पहले वाला जो मान होगा वो कैपिटल F का मान हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए आपसे सवाल में क्या पूछा है, माध्यिका पूछा है। तो आप माध्यिका का फार्मूला आप सभी को बताते हैं। तो देखिए माध्यिका का फार्मूला क्या होगा और इसी फार्मूला पे इस चीज़ को लगाना है। लगाने से पहले आप क्या कीजिएगा कि यहाँ पे जो चीज़ है यहाँ पे मान लीजिएगा। देखिए L1 का मान कितना है आपका 20 है, L2 का मान कितना है 30 है, फिर स्मॉल f का मान कितना है आपका 36 है, और कैपिटल F का मान कितना आपका आ रहा है 24, और स्मॉल n का मान कितना है आपका 100 है। ठीक है, इतना कर लिए। अब फार्मूला लिखते हैं, फिर इस सवाल को लगाते हैं। देखिए माध्यिका बराबर फार्मूला आपका होता है, माध्यिका बराबर यहाँ पर होता है L1 plus L2 minus L1 upon small f कोष्ठ में n/2 minus capital F, ये होता है फार्मूला। अब यहाँ पे रख के आपको हल करना है। L1 का मान है 20, L2 का मान कितना है देखिए 30, और माइनस L1 का मान 20 अपान स्मॉल f का मान कितना है 36 है, तो 36 कर लीजिएगा कोष्टक। n का मान कितना है आपका 100 है तो 100 कीजिएगा बटा में 2 माइनस कैपिटल F का मान कितना है 24 है तो 24 कर लीजिएगा। ठीक है, अब इसी को हल कीजिएगा। देखिए कैसे हल होगा, 20 प्लस 30 में से 20 घटाएंगे तो हो जाएगा आपका 10 बटा के 36, ठीक है। यहाँ 2 का भाग देंगे 100 में तो 50 आएगा और 50 माइनस कितना हो जाएगा 24, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे आप, 20 प्लस 10 बटा के 36, ठीक है। अब यहाँ पे गुणा, देखिए कोष्टक के बाहर यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं है तो यहाँ पे गुणा होगा, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, कोई चिन्ह नहीं रहता तो गुणा कराता है, तो 50 में से 24 घटाइए तो कितना हो जाएगा आपका 26 हो जाएगा। अब एक बार देख सकते हैं घटा के, ठीक है। अब इसी को आपको हल करना है, देखिए कैसे हल होगा। 20 प्लस, अब इसको हल करते हैं, पहले कटा के इसको छोटा कर लेते हैं या गुणा करके भाग दे दीजिएगा। तो यहाँ पे कटाते हैं, देखिए कितने बार में कटेगा, तो देखिए ये कटेगा आपका 2 1 2, 2 3 6, ये कटेगा आपका 2 1 2 18 बार में। कितने बार में कटा, 18 बार में कटा। अब यहाँ पे देखिए 2 9 18, 2 से कटाएंगे 5 बार में, तो 20 प्लस 5 का 13 5 65 हो जाएगा और बटा के 9 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हुआ आपका 20 प्लस 9 का भाग 65 में दे दीजिएगा, देखिए कितना आ रहा है दशमलव में, देखिए 9 7 63, ये 2 हो जाएगा कट जाएगा, दशमलव लगेगा 0 18, 9 दूना के 18, 2 होगा कटेगा, फिर आपका 0 बढ़ेगा 9 दूना के 18, तो कुल मिला के आप कितना होगा 7.22 आता रहेगा ये, ठीक है। अब देखिए आप क्या करेंगे, 20 प्लस 7.22 में आप 20 में 7 जोड़ेंगे कितना होगा 27.22, और यही आपका क्या हो जाएगा माध्यिका हो जाएगा। इस प्रकार से इसको घेर लीजिएगा और यहाँ पे आप इसको आंसर लिख दीजिएगा, ठीक है। तो इस सवाल को आप जरूर तैयार कर लीजिए, इसी तरह जैसे आपको समझाएं इसी तरह लगाना है, ठीक है। आप पूरे सवाल को देख सकते हैं आपको कैसे क्या करना है, एक बार देख के इस सवाल को प्रैक्टिस आप जरूर कर लीजिए। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। तो देखिए आपके सामने अगला नंबर का कौन सा सवाल है, देखिए यहाँ पे अंगे वाला तो हो चुका है, अब च नंबर का देखते हैं कि सिद्ध कीजिए कि साइन 60 अंश इंटू कास 30 अंश माइनस साइन 30 अंश इंटू कास 60 अंश जो होता है वो 1/2 के बराबर होगा। अब देखिए इस सवाल को हल करेंगे और देखेंगे हल करने के बाद 1/2 आपका आ रहा है कि नहीं। तो पहले इस सवाल को उतारते हैं तभी तो जाके सिद्ध करेंगे। यहाँ पे देखिए आपका क्या है कि साइन 60 अंश इंटू कास 30 अंश माइनस साइन 30 अंश इंटू कास 60 अंश बराबर कितना लाना है 1/2। अब यहाँ पे लिखिएगा लेफ्ट हैंड साइड, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड आपको हल करना है। यहाँ पे लिखिएगा साइन 60 अंश इंटू कास 30 अंश माइनस साइन 30 अंश इंटू कास 60 अंश, ठीक है। देखिए इसको तो हम चाहें तो एक दो स्टेप में कर दें, लेकिन आपको एक दो स्टेप में नहीं करना है, ठीक है, इसलिए कि आपके सिलेबस में ये फार्मूला नहीं दिया है, लेकिन आपको चलिए बताते हैं। साइन 60 अंश का मान कितना होता है, तो करड़ी में 3/2 होता है, कास 30 अंश का मान कितना होता है, तो कास 30 अंश का मान भी कड़ी में 3/2 होता है, माइनस साइन 30 अंश का मान 1/2 और कास 60 अंश का मान भी 1/2 होता है। अब चलिए देखिए यहाँ पे बराबर का चिन्ह आप लोग देते रहिएगा, कड़ी तीन कड़ी तीन का गुणा करेंगे 3 हो जाएगा, 2 का 2 में करेंगे 4 हो जाएगा, माइनस 1 का 1 में करेंगे 1 और 2 का 2 में करेंगे 4 हो जाएगा। देखिए आपका हर बराबर है तो अंश को घटा देंगे, 3 में से 1 गया 2, 2/4, 2 1 के 2, 2 दूना के 4, 1/2। देखिए ये आ गया जो आपको लाना था। और देखिए यहाँ पे कितना आपको 1/2 ही सिद्ध करना था, तो 1/2 आ गया। तो लास्ट में आंसर टाइप क्या लिखेंगे, लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड है, ठीक है। या हिंदी में लिखना होगा तो लिख लीजिएगा कि बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष, ठीक है। ये तो था सवाल आपका। देखिए यहाँ पे आप देख लीजिए सभी खंड आपको करना था, सभी खंड कराए हैं। अब चलिए दूसरे नंबर के प्रश्न को देखते हैं, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स वीडियो लंबा तो होता है लेकिन आपको पूरा डिटेल में समझाना भी है, आपको ये तुक्काबाजी तो करना नहीं है सवालों के साथ, आपको पूरा बता रहे हैं। इसका प्रैक्टिस, आप सवाल को प्रैक्टिस करके 27 फरवरी को जाइएगा, ठीक है। अब देखिए आपका क नंबर का सवाल है कि किसी समांतर श्रेणी का प्रथम पद 5 है और अंतिम पद 45 और योग दिया है 400, तो पदों की संख्या और सर्वांतर आपको ज्ञात करना है। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे, चलिए इस सवाल को आप सभी को हल करके बताते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका दिया क्या है, प्रथम पद दिया, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा प्रथम पद, प्रथम पद को ए से दिखाते, ए बराबर हो गया आपका 5। अंतिम पद, अंतिम पद को एल से दिखाते, एल बराबर हो गया 45। और योग कितना दिया है, पदों का योग, तो योग दिया है आपका 400। देखिए अब यहाँ पे एक चीज ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे योग दिया है और पदों की संख्या पूछ रहा है, तो यहाँ पे पदों की संख्या n बराबर क्वेश्चन मार्क। फिर इसके बाद सवाल में आपसे क्या पूछ रहा है, सर्वांतर, तो सर्वांतर को डी से दिखाएंगे, तो यहाँ पर सर्वांतर भी क्या कर लीजिए, दिखा दीजिएगा, सर्वांतर बराबर डी बराबर क्वेश्चन मार्क, यानी सर्वांतर आपको ज्ञात करना है। देखिए आपको सवाल में प्रथम पद पता हो, अंतिम पद पता हो और योग पता हो तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे n पदों का योग बराबर फार्मूला याद रखिएगा, n पदों का योग, ठीक है। देखिए योग को किससे दिखाते हैं, यस एन से दिखाते हैं, और ये फार्मूला आपको होता है n/2। प्रथम पद ए दिया है और अंतिम पद क्या दिया है, एल, तो ये फार्मूला लगाइएगा तभी जाके ये सवाल हल हो पाएगा। अब यहाँ पे मान रख लेते हैं, एन पदों का योग कितना, पदों का योग दिया है 400, 400, एन का मान ज्ञात करना तो n/2 हो जाएगा। ए का मान कितना दिया है, तो ए का मान दिया है 5, तो 5 रखिएगा। एल का मान कितना दिया है 45, तो 45 रख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इस पहले रुकिए आपको बता दें, 400 बराबर एन बटा के 2 गुणे 45 में 5 जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए 2 से 1 कटेगा, ठीक है, 2 1 2 25 बार में कुल मिलाकर हुआ 400 बराबर यन गुणे 25। आपको यन का मान ज्ञात करना है तो 25 को पक्षांतर करना पड़ेगा। ये होगा 400 पक्षांतर 25 करेंगे तो बटा में 25 हो जाएगा बराबर यन। अब देखिए 25 को क्या करेंगे, कटाएंगे, तो देखिए कितने बार है तो कटेगा ये, तो 25 चौको 100 यानी 4 चौको 100 25। देखिए 25 का भाग दे लीजिएगा या 25 देखिए 5 से कटा लीजिएगा, 50 25 5 8 40 हो जाएगा, फिर 5 से कटे 5 के हम 5 16 बार में, तो यहाँ पे 16 है यन। तो आपको पहले तो यही पूछा था आपसे कि पदों की संख्या कितना है, जो माने पदों की संख्या यन, तो आंसर पहले यहीं पे लिख लीजिएगा, एक आंसर लिखिएगा पदों की संख्या, पदों की संख्या यन बराबर कितना हो जाएगा आपका 16, ठीक है, ये पहला आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे सर्वांतर भी ज्ञात करना है, लेकिन एक चीज़ दिया है इसमें अंतिम पद यल का मान दिया है। तो देखिए अंतिम पद का फार्मूला क्या होता है, इसे भी आप याद रखिएगा। तो अंतिम पद बराबर, अंतिम पद को यल से दिखाते हैं, यल बराबर आपका फार्मूला हो जाएगा a plus n minus 1 into d, जो कि यहाँ पे डी का मान ज्ञात करना है। तो यल का मान कितना दिया है सवाल में, यल का मान 45 है तो 45 रखिएगा, ए का मान 5 है तो 5 रखिएगा। चलिए रख के हल करते हैं। यल के जगह 45 रखिएगा आप, ए का मान 5 है तो 5 रखिएगा, प्लस एन का मान कितना है, तो एन का मान आपको 16 पता है तो 16 रखेंगे, माइनस 1 कर लेंगे और यहाँ पे इंटू डी हो जाएगा। अब 5 को इधर पक्षांतर कर लीजिएगा तो ये हो जाएगा 45 माइनस 5 बराबर 16 में से 1 घटेगा तो कितना बचेगा, 15 गुणे डी हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे घटाइएगा तो यहाँ पे आप जब घटाएंगे तो 45 में से 5 घटाएंगे तो आपका हो जाएगा 50 कर रहे हैं कितना होगा, 40 हो जाएगा। यहाँ पे 15 गुणे डी हो जाएगा, ठीक है। देखिए 40 गुणा में 15 है तो 15 को पक्षांतर कीजिएगा, बटा में 15 हो जाएगा बराबर डी। अब इसको कटा के सिंपल कर लीजिएगा। देखिए 5 3 15, 5 8 40, यहाँ पे आया आपका 8/3, यही हुआ आपका क्या होगा, सर्वांतर आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आंसर लास्ट में कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पे लास्ट में आंसर लिखिएगा इसका भी, और इसको चाहे तो यहाँ पे घेर सकते हैं और लिखिएगा सर्वांतर क्या होगा, सर्वांतर d बराबर आपको हो जाएगा 8/3। यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो इस पूरे सवाल को आप देख लीजिए एक बार और इसका एक बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिए ऐसे सवालों को, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है और इसको कैसे आप लगाएंगे। ख नंबर का देखिए, यदि बिंदु ए, बी बिंदु 16 10, -6 और बी दिया है कि के, 4 को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु है तथा a minus 2b बराबर 8 है, तो k का मान और दूरी AB ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये दो चीज़ आपको इसमें ज्ञात करना है ऐसे प्रश्नों में। चलिए इस सवाल को लगा के आपको बताते हैं कि ये सवाल कैसे लगेगा। बस सवाल को ध्यान से पढ़िएगा, सवाल आपको समझ में आ जाएगा। यदि बिंदु ये ए कामा बी बिंदु इतना और इतना को मिलाने वाले रेखाखंड का क्या है मध्य बिंदु, तो पहले एक रेखा इस तरह खींच लीजिएगा। खींचने के बाद इसका नाम ए दे दीजिएगा, इसका नाम बी दे दीजिएगा। इसके बीच में एक बिंदु आप कोई ले लीजिएगा, पी ले लेते हैं, इसलिए कि मध्य बिंदु है। अब इसके निर्देशांक को लिख लेते हैं। देखिए ए का निर्देशांक दिया है कितना 10, -6 और बी का कितना दिया है के, 4 और इसके मध्य बिंदु का निर्देशांक कितना दिया है ए, बी, इस तरह दिया है। तो पहले तो आप मध्य बिंदु का फार्मूला का सूत्र लगाइए, जो कि इसके पहले सवाल में आपको बताए हैं। देखिए मध्य बिंदु का फार्मूला क्या होता है, ये होता है कि x, y बराबर क्या होता है x1 plus x2 बटा के 2 कामा y1 plus y2 बटा के 2। ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे कि देखिए आप इसको मान लीजिएगा x1, ये है y1, ये है x2, ये है y2 और ये जो मध्य बिंदु दिया रहता है ये x और y का मान रहता है। ठीक है, ये तो बता चुके हैं आप सभी को। अब यहाँ पे क्या रखेंगे, x y का मान क्या है a, b है, तो a, b रखिएगा। x1 का मान कितना है तो 10 है, तो 10। x2 का मान कितना है तो x2 का मान k है, तो प्लस k, अब बटा के 2 कर लीजिएगा, कामा y1 का मान कितना है तो -6 कीजिएगा, प्लस y2 का मान कितना है 4 हो तो 4 कर लीजिएगा, बटा के 2 कर लीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा a, b होगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा 10 प्लस के बटा के 2 कामा, ये घटाएंगे तो -2 बटा के 2 हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए क्या करना है आपको कि दोनों पक्षों की तुलना कर लीजिए, जैसे आपको इसके पिछले वाला सवाल बताए थे, तो लिखेंगे दोनों पक्षों की तुलना करने पर, दोनों पक्षों की तुलना करने पर। अब तुलना कर लीजिए तो ये देखिए ये यक्स का मान होता है, ये y का, तो यहाँ पे ये पूरा मान यक्स का होगा, ये पूरा मान y का होगा। अभी इसके पहले वाले सवाल में समझाए थे। तो a बराबर कितना रखेंगे, तो a बराबर आपका हो जाएगा 10 प्लस के बटा के 2 होगा। पहले इसको हल करते हैं, 2 का m करेंगे तो 2a हो जाएगा और प्लस यहाँ पे 10 प्लस के हो जाएगा, बराबर होगा ना, ये बराबर होगा। यहाँ से पहले के का मान ज्ञात करते हैं, तो देखिए यहाँ पे कितना हो जाएगा 2a, इधर आएगा -10 बराबर के। एक तो के का मान ये पता चला, चलिए ठीक है, इतना चीज़ पता चल गया आपको। अब क्या करना है कि b वाला की तुलना इससे करना है, तो b बराबर कितना है -2 बटा के 2, देखिए 2 से 2 कट जाएगा तो b बराबर कितना है -1 आ गया, यानी b का मान तो आपको पता चल गया कि b बराबर है -1। अब सवाल पहले देखिए, सवाल को पूर्ण देख लीजिए। मध्य बिंदु है, तो अब देखिए यहाँ पे दिया है a minus 2b बराबर 18 दिया है, तो इस समीकरण को पहले यहाँ पे लिखते हैं, तब k का मान आपको ज्ञात होगा कि k का मान क्या आएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं। चलिए आपको देख लीजिए, ये पूरा लिख रहे हैं। यहाँ पे आप लिखिएगा कि a minus 2b बराबर 18 है, ठीक है। अब देखिए सवाल में क्या करना है आपको, सवाल में कुछ नहीं करना है, बस यहाँ पे b का मान रखना है। तो a minus 2 गुणे b की जगह आप कितना रखेंगे, b के जगह पे -1 रख लीजिएगा बराबर 18। A बराबर 2 का 1 में गुणा करेंगे तो 2 होगा और माइनस माइनस का गुणा होगा तो प्लस हो जाएगा, 18 हो जाएगा। तो a बराबर कितना हो जाएगा, 18 माइनस 2 हो जाएगा, इधर आने के बाद 2। तो a बराबर कितना आपका आएगा, तो a बराबर आ जाएगा आपका 16। A का मान तो पता चल गया कि 16 आ रहा है। अब इस 16 का मान चलिए इसको समीकरण नंबर 1 मान लीजिएगा और लिखिएगा यहाँ पे, चलिए लिख देते हैं, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ लिख लेते हैं, आप एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है। लिखना पड़ेगा समीकरण 1 में a बराबर 16 रखने पर, चलिए 16 रख के हल कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, 2a minus 10 बराबर k है, 2 गुणे a के जगह पर 16 है तो 16 कीजिए माइनस 10 बराबर k कर लीजिएगा। देखिए 16 दूना के 32 और माइनस 10 बराबर के हो जाएगा। अब 32 में से 10 घटा दीजिए तो कितना बचेगा, तो आपका 22 बचेगा। तो यहाँ से तो पता चल गया कि के का मान ये होगा, ठीक है। तो ये तो आपका आंसर आया 1। लेकिन आपको इतने ही तक नहीं करना है, सवाल को पूरा एक बार और देख लीजिए। सवाल को जब देखेंगे तो a minus 2b बराबर 18, तो k का मान यहाँ पे क्या पूछा है, k का मान तो आ गया, लेकिन दूरी AB ज्ञात कीजिए। अभी AB के बीच की दूरी भी ज्ञात करना है सवाल में, तो चलिए आपको दूरी ज्ञात करके भी सवाल में बता देते हैं आपको। देखिए रेखा इसी प्रकार से खींच लेंगे जैसे खींचे थे, ये A और ये B है। यहाँ पे देखिए कि A का दिया था आपका 10, माइनस 6 दिया था, और यहाँ पे B का कितना है, के का 4 है ना, तो के के जगह पे मान कितना आया है, तो के के जगह पे आपका आया है मान 22, तो के के जगह पे आप 22 रख लीजिएगा। इस के के जगह पे क्या रखेंगे 22, तो 22 का मान कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। अब इस सवाल को लगाना है, AB के बीच की दूरी ज्ञात करना है। ये x1 हो जाएगा, ये y1 हो जाएगा, ये x2 हो जाएगा, ये y2 हो जाएगा। अब चलिए दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला लिखते हैं, यानी कि यहाँ पे लिखेंगे दो बिंदु के बीच की दूरी बराबर फार्मूला क्या होता है, ये होता है कि x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर, ये फार्मूला होता है। अब इसमें क्या करना है कि आपको मान रखना है, ठीक है। x1 का मान आपका कितना है 10 है, तो 10 माइनस x2 का मान कितना है 22, तो 22 कर लीजिए, यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, प्लस y1 का मान कितना है -6 माइनस y2 का मान कितना है 4, तो 4 कर लीजिए और यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब इसी को आपको हल करना है, चलिए हल करते हैं।
देखिए 22 में से 10 घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका, बचेगा 12, वो -12 बचेगा, स्क्वायर हो जाएगा, प्लस ये 6 4 कितना -10 हो जाएगा, स्क्वायर कर लीजिए। करड़ी में 12 के स्क्वायर करेंगे 144 होगा और 10 के स्क्वायर 100 हो जाएगा, ठीक है। अब इसको जोड़ लीजिए, जब जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 4 4 244, और इसका वर्गमूल निकलेगा नहीं। यहाँ पे देख लीजिए जोड़ के आपको क्या लिखना था 244। आप इतना भी आंसर छोड़ के चले आते हैं तब भी सही है, या इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं कि 244 का आप गुणनखंड कर लीजिएगा, इस तरह गुणनखंड कर लीजिएगा, और देखिए जिसका जोड़ा बनेगा उसको बाहर भी आप निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसका देखते हैं कि कितना बाहर निकलेगा। तो देखिए 2 1 2, 2 2 के 4, 2 2 के 4, फिर 2 6 का 12, 2 1 2, फिर 61, हमेशा 61 से ही कटता है, 61 क्या होगा 61 से कटेगा। तो इन दोनों का जोड़ा बन रहा था, जिसका जोड़ा बनेगा वो तो बाहर निकल जाएगा। तो चलिए 2 बाहर निकल गया, अब कड़ी में कितना हो जाएगा 61, और यही आपका क्या हो जाएगा कि दो बिंदुओं के बीच की दूरी का, दो बिंदुओं के बीच की दूरी जो पूछा है आंसर, तो यही आंसर आपका हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। तो एक बार पूरा सवाल को आपको दिखा देते हैं जहाँ से लगाना स्टार्ट किए हैं। तो देखिए इस प्रकार से आपको पूरा सवाल लगाना था। यहाँ पे इसके बाद आपको क्या करना था, यहाँ तक सवाल लगाना था। तो पूरे सवाल को देख के आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स अगला नंबर का सवाल ग वाला है। देखिए फ्रेंड्स आपके लिए इतना मेहनत किया जा रहा है, यदि वीडियो पसंद आए तो साथ में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार के वीडियो आप सभी को प्रोवाइड करेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा उपयोगी होगा। अब देखिए ये आपके सामने सवाल है, अब इसको कैसे आप सिद्ध करेंगे। दी गई आकृति में यदि DE समांतर AC और DF समांतर AE हो तो सिद्ध कीजिए कि BF अपान FE बराबर BE अपान EC सिद्ध करना है। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे सिद्ध करेंगे। तो पहले नंबर तो आप चित्र बनाने का प्रयास कीजिएगा, साफ सुथरा बनाइएगा, ठीक है। चलिए इस चित्र को बनाते हैं और आपको बताते हैं। तो पहले यहाँ पे क्या कीजिएगा, चित्र बना लेते हैं। चलिए ठीक है, ये हुआ आपका चित्र, ठीक है। यहाँ से ऐसे थोड़ा सा खींच लीजिएगा, इन दोनों का आपस में मिला दीजिएगा। अब मिलाने के बाद इस पर एक बिंदु D है, तो D को कहाँ पे मिलाना है, F पर, यहाँ पे F ले लीजिएगा। देखिए नाम भी देखिए, इसको कहाँ पे मिलाया, ऐसे मिलाया है। फिर इसके बाद एक बिंदु यहाँ पे लिया है और इसको यहाँ से मिला दिया, ठीक है। देखते रहिए पूरे सवालों को। यहाँ पे इसको ऐसे मिलाया है। फिर इस बिंदु को कहाँ पे मिलाया है, ए पे मिलाया है। देख लीजिए पूरे चित्र को देख लीजिए, इसी तरह बना रहे हैं ना, अभी कुछ कर नहीं रहे हैं सवाल में, अभी सिर्फ चित्र बना रहे हैं। इस तरह बना लीजिएगा और इसका नाम जैसे लिखा रहेगा इस तरह आप लिख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे जो नाम दिया है आपको लिख के बता देते हैं। नाम दिया है तो यहाँ पे बी दिया है आपका, और यहाँ पे क्या दिया है, एफ दिया है, और यहाँ पे क्या है, ई है, और यहाँ पे क्या है, डी है, और यहाँ पे आपका ए है, और यहाँ पे सी है। इतना चीज़ है। अब देखिए इस सवाल में जो चीज़ दिया है उसको लिखना पड़ता है। तो चलिए आपको लिख के बताते हैं क्या क्या दिया है। तो पहले तो यहाँ पे लिखिएगा दिया है, सवाल में पर लिखिएगा दिया है। अब देखिए जिस सवाल में क्या दिया है कि DE समांतर जो है AC के समांतर है, पहला तो ये दिया है। फिर क्या दिया है कि DF समांतर जो है आपका किसके है, AE के है। हो गया। इसके बाद आपको सिद्ध करना है, तो देखिए सिद्ध क्या करना है, तो आप लिखिएगा सिद्ध करना है, सिद्ध करना है, ठीक है। अब देखिए जो सिद्ध करना है उसको लिख लेते हैं। क्या सिद्ध करना है कि BF बटा के FE बराबर BE बटा के EC, ये सिद्ध करना है आपको। अब देखिए ये चीज़ सिद्ध करना है तो कैसे सिद्ध करेंगे, चलिए सिद्ध करके आपको बताते हैं सिंपल तरीका से। चलिए इस सवाल को देखते हैं पूरा। यहाँ पे लिखिएगा हल। अब हल लिखने के बाद पहले क्या कीजिएगा, त्रिभुज ABC में चलिएगा। किस में चलेंगे, ABC में लिखेंगे त्रिभुज ABC में। जब ABC में चलेंगे तो पहला लिखिएगा, पहला क्या दिया है, DE समांतर AC दिया है, इसी को लिखिएगा DE समांतर AC, इतना लिख लीजिएगा। लिखने के बाद देखिएगा ये समांतर है कहाँ पे, DE कहाँ पे है, तो DE ये है और AC कहाँ पे ये है, जिसके भुजाओं का अनुपात भी तो आपस में बराबर होगा, ठीक है। तो भुजाओं का अनुपात इसलिए कि जब एक त्रिभुज में जब ये रेखाएं आपस में समांतर होती है, थेल्स के प्रमेय के अनुसार इसके भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो भुजाओं का अनुपात आप कैसे लिखेंगे, लिखिएगा BE बटा के EC, ये है आपका ना। देखिए ये भुजा इस भुजा के समांतर है, तो इसका मतलब ये पूरा क्या हो जाएगा, BE बटा के EC। देखिए कैसे लिखेंगे, BE, ठीक है, BE हो गया बटा के EC होगा इस बराबर। इसी तरह इधर भी लिखेंगे BD, BD बटा के AD, AD लिखिएगा या DA लिख लीजिएगा। चलिए DA लिख लेते हैं। ये आपका क्या हुआ समीकरण नंबर, इसको 1 मान लीजिएगा, मान लीजिए आप समीकरण नंबर 1। अब दूसरे कंडीशन में चलते हैं, फिर त्रिभुज का नाम लिखेंगे, ठीक है। अब किस त्रिभुज का नाम लिखेंगे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे DF समांतर AE है, तो देखिए ये वाला जो है रेखा किसके समांतर, इस वाले रेखा के समांतर, तो इसका मतलब जो त्रिभुज बनेगा BAE बनेगा। तो यहाँ लिखिएगा त्रिभुज BAE में, BAE में चलेंगे तो अब देखिए इस त्रिभुज में आपको क्या दिया है, समांतर जो रेखा दिया है उसको लिख लेते हैं पहले। देखिए ऊपर वाला तो लिख चुके हैं, अब इसका DF समांतर AE, तो यहाँ पे लिखेंगे DF समांतर AE, DF समांतर AE लिखेंगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे भुजा का अनुपात क्या होगा आपका, ये होगा आपका कि इस त्रिभुज में है ना, देखिए ABE इस वाले में है, तो यहाँ पे हो जाएगा BF अपान अनुपात में FE होगा। यहाँ लिखिएगा BF अपान FE बराबर क्या होगा, चलिए इस भुजा के साथ में ये भुजा आएगा, तो यानी BD बटा के DA, BD बटा के DA, और समीकरण नंबर इसको 2 मान लीजिएगा। अब यहाँ पर लास्ट में लिखिएगा समीकरण 1 तथा 2 से, समीकरण 1 तथा समीकरण 2 से, 2 से। चलिए समीकरण 1 और 2 को ध्यान से देखिएगा। BF अपान EC बराबर BD बटा के DA दिया है, इस चीज़ को देखिएगा। और यहाँ पे क्या दिया है, BF बटा के FE बराबर BD बटा के DA। देखिए ये पक्ष BD बटा के DA यहाँ पे भी लिखा है, देखिए BD बटा के DA यहाँ पे भी लिखा है, BD बटा के DA है, तो इसका मतलब ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है, तो ये दोनों आपस में बराबर होगा, तो ये दोनों भुजा आपस में बराबर हो जाएगा कि नहीं होगा, तो होगा। यहाँ पे क्या लिखेंगे आप कि BF अपान FE बराबर BE बटा के EC। बस यही आपको क्या करना था, प्रूव करना था। देखिए यहाँ पे आप प्रूव किए कि नहीं पे, तो इसको क्या करेंगे, इसको लिख लेंगे और ये इसके बराबर दिखा देंगे, ये दोनों आपस में बराबर होगा। और यही क्या करना था आपको, सिद्ध करना था। तो लास्ट में लिख सकते हैं प्रूफ डेट, या इस तरह लिखिएगा इति सिद्धम, इति सिद्धम, इति सिद्धम। तो इस प्रकार से आपको सवाल लगाना था। तो पूरे सवाल को एक बार देख लीजिए, इसका प्रैक्टिस कर लीजिए सवाल को। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको तैयार करना है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए ग का तो हो चुका है, अब यहाँ पे देखते हैं घ का। ठीक है, देखिए ये सवाल आप कैसे लगाएंगे, सिंपल सा सवाल ये भी होता है आपका। निम्न चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है और TPQ इसकी स्पर्श रेखा है। यदि कोण RPQ दिया है 60 अंश तो कोण PR का मान ज्ञात करना है। देखिए पहले तो चित्र बनाइएगा, ठीक है, कैसे बनाएंगे तो ये आपको तो कई बार बना के बता चुके हैं। देखिए इस प्रकार से आप चित्र बना लीजिएगा, थोड़ा सा गोला बनाएगा आप, ऐसा कीजिए प्रकार लेके चले जाएगा, उससे जब वृत्त वाला सवाल है तो वृत्त आप ऐसे बना लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पे क्या है, इसका केंद्र है और केंद्र को ऐसे मिलाया है और यहाँ से एक स्पर्श रेखा ऐसे खींचा गया है। यहाँ से क्या है कि एक ऐसे मिलाया गया है, इसको यहाँ से मिला लीजिए। और यहाँ पे देखिए आपका दिया कितना है कि ये दिया है 60 अंश। ठीक है, यहाँ पे T है, P है, Q है, यहाँ पे O हो जाएगा, यहाँ पे R हो जाएगा। देखिए ये तो एक लाइन का सवाल है कि जो यहाँ पे कोण बनता है इसके केंद्र पे कोण का दुगुना हो जाता है, यानी कि 60 अंश तो यहाँ पे 120 हो जाएगा। लेकिन इस तरह लगाएंगे तो आपको 4 नंबर थोड़े नहीं मिलेगा। तो आपको देखिए लगाना कैसे है ये भी जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आपका ये बन गया। यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि इस सवाल में दिया क्या है, तो दिया है लिख लीजिए, दिया है। सवाल में क्या दिया है कि TPQ जो है स्पर्श रेखा है, TPQ क्या है, स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखा। देखिए जब ये स्पर्श रेखा होता है तो ये पूरा कोण कितने अंश का बन जाएगा, OPQ जो बनेगा स्पर्श रेखा रहता है तो OPQ हमेशा कितना बन जाता है, 90 अंश। तुरंत लिख लीजिएगा कि जब ये स्पर्श रेखा है तो यहाँ पे पूरा कोण, यहाँ ये पूरा कोण कितने अंश का हो जाएगा, 90 अंश का हो जाएगा। ठीक है, इतना चीज लिख लीजिए। फिर इसके बाद आप क्या लिखेंगे कि यहाँ पे आपका क्या दिया है कि RPQ दिया है, कोण RPQ दिया है 60 अंश, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए ये दोनों क्या है आपका त्रिज्या है, तो इस वृत्त का त्रिज्या भी लिख लीजिएगा। त्रिज्या बराबर क्या लिखेंगे, OP बराबर OR, ठीक है। देखिए ये आपका वृत्त का त्रिज्या हुआ, ये त्रिज्या ये त्रिज्या, किसी भी त्रिभुज में जो दो भुजाएं आपस में बराबर होता है तो उसके कोण भी बराबर होते हैं। तो इसका मतलब ये पूरा कोण इस कोण के क्या हो जाएगा, बराबर होगा। तो इसका मतलब यहीं पे लिख लीजिए कोण OPR बराबर कोण ORP, ORP, और इसको चाहे तो आप यक्स मान सकते हैं, ये यक्स है तो ये भी यक्स मान लीजिए, बराबर यक्स मान लीजिए, ठीक है। अब देखिए इतना चीज़ लिखने के बाद अब देखिए कैसे हल करेंगे। पहले आपको ज्ञात क्या करना है कि POR ज्ञात करना है, तो यहाँ पे लिख दीजिए ज्ञात करना है, यहाँ पे लिखिए ज्ञात करना है, तभी जाके 4 नंबर मिलेगा आपको। क्या ज्ञात, POR ज्ञात करना है, तो यहाँ पे लिखिए POR बराबर क्वेश्चन मार्क। अब देखिए यहाँ पे लिखिएगा आप हल, इतना लिखने के बाद आप क्या लिखेंगे, अब लिखेंगे हल। यहाँ पे लिखिएगा आप हल। हल लिखने के बाद देखिए कैसे आप शुरुआत करेंगे। पहले तो शुरुआत यही करेंगे कि OPQ बराबर 90 अंश होता है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे कि कोण OPQ बराबर ये क्या है, देखिए OPR यानी OPR plus किसके है, RPQ के, RPQ यानी दो कोणों का योग करेंगे तो OPQ के बराबर है। अब देखिए यहाँ पे OPQ जो दिया है आपका 90 अंश से क्यों है कि स्पर्श रेखा है, जो कि आप ऊपर एक बार लिख चुके हैं तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं है। बस OPR के जगह OPQ के जगह 90 अंश लिखिएगा। OPR कितना है, तो OPR ज्ञात करना है, OPR ज्ञात करना है। RPQ का मान दिया है 60, तो यहाँ पे 60 रखिएगा और इसको हल कीजिएगा। देखिए क्या होगा, 90 इसको पक्षांतर करेंगे 60 अंश बराबर OPR घटाएंगे 30 अंश हो जाएगा, तो कोण OPR 60 अंश 30 अंश आया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे दोनों कोण कितने अंश का हो जाएगा, 60 अंश, और ये यक्स के बराबर है। तो यहाँ पे लिखिएगा कोण OPR बराबर कोण ORP बराबर यक्स माने, तो ये कितने अंश का हो जाएगा, 60 अंश। तो एक चीज़ तो यहाँ से ये ज्ञात कर चुके कि कितना है, 30 है ना, तो यहाँ पे 30 लिखिएगा, 60 नहीं लिखना है आपको, 30 लिखना है। एक चीज़ तो आपको ये पता चल गया। आपको ये तो ज्ञात नहीं करना, ज्ञात क्या करना है, इस कोण को ज्ञात करना है। तो पहले लिखिएगा OPR, इस त्रिभुज में चलिएगा। तो चलिए त्रिभुज का नाम लिखते हैं, लिखेंगे त्रिभुज OPR, OPR में त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। तो देखिए कोण POR plus x plus x होगा ना, तो यहाँ पे लिखते हैं, इसलिए यक्स माने थे। तो कोण POR बराबर प्लस में होगा, प्लस त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग होता है, तो कोण OPR plus कोण ORP बराबर 180 अंश होता है। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग 180 है। POR का मान ज्ञात करना है तो POR रहने दीजिए, प्लस OPR का मान देखिए आप कितना है 30 अंश है, 30 अंश यहाँ पर रखिएगा। इसका मान भी कितना है 30 अंश, तो 30 अंश रख लीजिएगा 180। देखिए कोण POR 30 30 जोड़ेंगे तो 60 अंश हो जाएगा, बराबर 180 हो जाएगा। देखिए कोण POR बराबर कितना हो जाएगा 180, पक्षांतर करेंगे 60 को तो 60 इधर आ जाएगा, तो कोण POR बराबर कितना हो जाएगा 120 अंश। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था और ये जाके आपका आंसर आया है। तो इस प्रकार से लगाएंगे तब जाके आपको 4 नंबर मिलेगा। तो पूरे सवाल को देख लीजिए कैसे आपको लगाना है। तो इस प्रकार से सवाल पूरा आप लगाएंगे तो पूरा ये 4 नंबर का प्रश्न है, तो 4 नंबर आपको मिलेगा। ठीक है, देखिए आपका अगला नंबर का सवाल है, सिद्ध कीजिए कि cosec theta minus cos theta का होल स्क्वायर बराबर 1 minus cos theta 1 plus cos theta आपको सिद्ध करना है। अब देखिए इस सवाल को कैसे हल करेंगे। पहले इस सवाल को लिखते हैं। क्या है आपका कि cosec theta minus cos theta बराबर होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लिखिएगा, बराबर 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta, cos theta. अब यहाँ पे देखिए लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड ला सकते हैं या राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड। तो यहाँ पे राइट हैंड साइड लेके चलिएगा, जिससे यहाँ पे स्क्वायर लाना आपके लिए आसान हो जाएगा। लिखिएगा right hand side, right hand side लिखिए 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta. ठीक है, अब यहाँ पे क्या करेंगे, मान रख लेंगे। पहले नंबर यहाँ से देखिए आपको नीचे कुछ तो लाना नहीं, तो पहले परिमेयकरण करके इसको हटाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे 1 minus cos theta upon 1 plus cos theta. परिमेयकरण करेंगे तो जो नीचे रहता है इसी का अंश में गुणा करते हैं और इसी का हर में। तो चलिए गुणा कर लेते हैं। तो देखिए 1 प्लस कास है तो इसका गुणा क्या होगा, माइनस से होगा। ठीक है, कास थीटा। उसी तरह यहाँ पे भी गुणा करेंगे तो 1 प्लस कास को क्या लिख सकते हैं, तो 1 माइनस कास थीटा लिख सकते हैं गुणा करके। ठीक है, अब देखिए एक फार्मूला आपको बार बार बताते हैं कि जब भी परिमेयकरण किया जाता है तो एक फार्मूला ये याद रखिए कि एक कोष्ठ में a plus B आपको नजर आए और एक कोष्ठ में a minus B नजर आए तो इसे आप direct a square minus b square लिख सकते हैं। ये होता है फार्मूला जो कि आपको ये कई बार सवाल में बता चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए कि आपको 1 minus cos theta 1 minus cos theta है तो ये दो बार गुणा है तो यहाँ पे होल स्क्वायर हो जाएगा, तो 1 माइनस कास थीटा को होल स्क्वायर हो जाएगा। जबकि यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन में ए प्लस बी, एक क्वेश्चन में ए माइनस बी है तो इसे क्या लिख सकते हैं, एक का स्क्वायर एक ही होगा, माइनस कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। अब एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि देखिए आपको कहीं भी नजर आ जाए कि 1 माइनस कास स्क्वायर थीटा, इसे डायरेक्ट आप साइन स्क्वायर लिख सकते हैं, ये फार्मूला होता है। इस फार्मूला को भी याद रखिएगा कि 1 माइनस कास स्क्वायर थीटा है तो इसे आप डायरेक्ट साइन स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे आप, कि 1 minus cos theta upon 1 minus cos square, देखिए ये तो होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर आने दीजिएगा। यहाँ पे क्या है आपका कि 1 माइनस कास स्क्वायर थीटा, तो कास स्क्वायर थीटा एक बार लिखिए, फिर इसको देखिए चेंज कर लीजिएगा, 1 माइनस कास थीटा का यहाँ पे होल स्क्वायर कर लीजिए। देखिए यहाँ पे कुछ है नहीं ये चीज़, ठीक है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अपान 1 माइनस कास स्क्वायर को क्या लिख सकते हैं, साइन स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे भी स्क्वायर है, यहाँ पे भी स्क्वायर, तो इसे आप एक क्वेश्चन में इस प्रकार भी लिख सकते हैं, 1 माइनस कास थीटा अपान यहाँ पे साइन थीटा, यहाँ पे होल स्क्वायर हो जाएगा। देखिए आपको सिद्ध करके तो इतना लाना नहीं, आपको लाना कितना है कि cosec square theta minus cot square, cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर लाना है। तो आप देखिए इसको क्या करेंगे, अलग अलग लिखेंगे। कैसे अलग अलग लिखेंगे, तो देखिए 1 माइनस साइन थीटा लिखेंगे इसे, और माइनस इसे क्या लिखेंगे, cos theta upon sine theta, अलग अलग लिख लेंगे और यहाँ पे होल स्क्वायर बना लेंगे। देखिए अब यहाँ पे एक फार्मूला, और जितने भी फार्मूला यूज कीजिएगा इस तरह लिखते रहिएगा। चूँकि लिखिएगा कि 1 माइनस साइन थीटा रहता है जहाँ पे, तो वहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, कोसेक थीटा लिख सकते हैं। और जहाँ पे आपको cos theta upon sine theta नज़र आए तो वहाँ पे आप काट थीटा लिख सकते हैं। ये फार्मूला होता है, ये फार्मूला आपको पता होना चाहिए, तभी जाके ये सवाल आप लगा सकते हैं। यहाँ पे 1 अपान साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं, कोसेक, यहाँ पे लिखिएगा cosec theta minus cos upon sine को क्या लिख सकते हैं, काट थीटा लिखिए, होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर बना लीजिए। और यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था, ठीक है। तो ये हुआ आपका सिद्ध, और लास्ट में लिख दीजिएगा इति सिद्धम, इति सिद्धम। छोटा सा सवाल था, देख लीजिए एक बार। इस प्रकार से इस सवाल को आपको पूरा लगाना था, जैसे बताएं इसी तरह आप बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, ठीक है। देखिए अगला नंबर का जो सवाल है, समीकरण x plus 15 बटा के x बराबर 8, यहाँ पे दिया है x is not zero, यानी कि x का मान कभी भी जीरो नहीं हो सकता है। तो मूल आपको ज्ञात करना है। मूल ज्ञात करने का मतलब x का मान ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, पहले सवाल उतारते हैं फिर इसके बाद सवाल लगाते हैं। देखिए क्या है कि x plus 15 बटा के x बराबर 8 दिया है। तो पहले यहाँ क्या करते हैं कि x का x में पहले इसको हल करके हल करते हैं, तो x के x में वो गुणा होगा तो x square plus 15 बटा के कितना हो जाएगा x और बराबर 8 हो जाएगा। अब यहाँ से x हटाएंगे तो तिर्यक गुणा कर लेंगे, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस 15, x का 8 में करेंगे तो 8x हो जाएगा। अब 8x को इधर लाएंगे तो यक्स स्क्वायर 8x इधर आएगा तो माइनस 8x हो जाएगा और प्लस 15 हो जाएगा, और बराबर यहाँ कुछ नहीं बचेगा, 8x की जगह पे तो 0 बचेगा। अब इसका क्या करना है, गुणनखंड करना है, तभी तो यक्स का मान पता चलेगा। तब चलिए गुणनखंड करते हैं, आप सभी को बहुत अच्छे तरीके से सिखाए हैं। 15 के यहाँ पे गुणा करेंगे तो 15 होगा। तो अब यहाँ पे दो ऐसी संख्या सोचना है कि जिसका गुणा करें तो 15 है और जोड़ने घटाने पर कितना आना चाहिए, 8 आना चाहिए। तो यहाँ पर क्या लेंगे, 5 और 3 लेंगे। देखिए 5 3 15, 5 में 3 जोड़ेंगे तो 8 हो जाएगा। यहाँ पे लिखिएगा कि यक्स स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा 5 प्लस 3, 5 में 3 जोड़ेंगे 8 हो जाएगा, प्लस 15 बराबर 0।
अब यहाँ से क्या करेंगे कि यक्स स्क्वायर माइनस 5 के यक्स में हो जाएगा 5x और कोष्टक पर माइनस का चिन्ह तो अंदर का चिन्ह बदल देंगे तो प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस 3x हो जाएगा और प्लस 15 बराबर 0 कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है कि इन दोनों में कॉमन लेना है, तो कॉमन कितना हो जाएगा, यहाँ से यक्स हो जाएगा तो यहाँ बचेगा यक्स माइनस 5 और यहाँ से माइनस 3 कॉमन लेंगे तो यहाँ से हो जाएगा यक्स। जब यहाँ माइनस कॉमन लेते हैं तो अंदर का चिन्ह बदल देते हैं तो प्लस है तो क्या हो जाएगा माइनस 5 हो जाएगा, ठीक है, बराबर 0। इसलिए 3 का भाग 15 में देंगे तो 5 बार में जाएगा। यक्स माइनस 5 यक्स माइनस 5 तो यहाँ से हो जाएगा यक्स माइनस 5 हो जाएगा और यहाँ से क्या बचेगा यक्स माइनस 3 बचेगा बराबर 0। अब इसको क्या करेंगे कि यक्स माइनस 5 बराबर एकला 0 दिखाइएगा तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका, तो यक्स बराबर 5 आ जाएगा, ठीक है। एक तो ये मान आपको पता चलेगा। अगला क्या पता चलेगा कि यक्स माइनस 3 बराबर 0 तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा। तो अगला मान ये पता चल गया और यही आपका क्या हो जाएगा आंसर। देखिए आंसर कैसे लिखेंगे तो लिखेंगे मूल यक्स का मान कितना है 3, 5। तो इस तरह ये क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। इस तरह यदि गुणनखंड आता है तो इस प्रकार से सवाल आप लगा लीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला नंबर का आप सवाल है, देखते हैं इसे, ठीक है। देखिए अब ये 6 नंबर का यहाँ से प्रश्न स्टार्ट होते हैं, ठीक है। अभी तक तो जितने भी प्रश्न कराए हैं आपको 4 नंबर के सभी प्रश्न थे, अब 6 नंबर के प्रश्न को देखते हैं। देखिए 6 नंबर का प्रश्न जो पूछता है इसको कैसे आप लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे सवाल दिया है कि कोई तंबू एक बेलन के आकार का है जिस पर एक शंकु अध्यारोपित होता है। जैसे पहले एक बार सवाल पढ़ लीजिए, फिर इसके बाद आपको चित्र इसका बना के बताते हैं, ठीक है। यदि बेलनाकार भाग की ऊंचाई और व्यास क्रमशः 2.1 मीटर और 4 मीटर है तो शंकु के तिर्यक ऊंचाई 2.8 मीटर है। तो इस तंबू को बनाने में प्रयुक्त कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। साथ ही 500 प्रति मीटर स्क्वायर की दर से इसमें उपयुक्त कैनवास की लागत ज्ञात कीजिए। और नोट में लिखा है कि तंबू का आधार कैनवास से नहीं ढका है, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल है, थोड़ा सा बहुत लॉन्ग है क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इस सवाल के पहले चित्र को बनाते हैं। देखिए कोई तंबू एक बेलन के आकार का, बेलन के आकार का था, पहले बेलन बनाइएगा। देखिए इस प्रकार से आप क्या कीजिएगा, बेलन बना लीजिएगा। ये हो गया आपका बेलन। पढ़ते चलिए सवाल और आगे चित्र बनाते चलिए। ये हुआ बेलन। फिर आपको क्या कर रहा है कि जिस पर एक शंकु अध्यारोपित, यानी इसके ऊपर क्या है, एक शंकु है, ठीक है। तो शंकु को देखिए इस प्रकार से मिला लीजिएगा, ये आपके इसके ऊपर क्या है, शंकु है, ठीक है। अब यहाँ से ये क्या हो जाएगा, त्रिज्या हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे दिया है कि बेलन की भाग की ऊंचाई दिया है, यानी बेलन के भाग की ऊंचाई मतलब ये दिया है आपका, ये दिया आपका कितना, यहाँ पे देखिए भाग की ऊंचाई कितना दिया 2.1, तो ये होगा 2.1 मीटर में है तो मीटर आप लिख लीजिएगा, मीटर, ठीक है, इस प्रकार से लिखिएगा। फिर इसके बाद क्या है कि व्यास कितना दिया है इसका, तो व्यास दिया है 4 मीटर। तो व्यास का मतलब होता है कि इस पूरे भाग को इस तरह मिलाएंगे तो ये इसका व्यास हो जाएगा, यहाँ से लेके यहाँ तक ये 4 मीटर का है, इस प्रकार से लिखिएगा। तथा शंकु की तिर्यक ऊंचाई, यहाँ पे देखिए शंकु की तिर्यक ऊंचाई, तिर्यक ऊंचाई का मतलब ये दिया है आपका, यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, तिर्यक ऊंचाई दे चुका है, तो ये दिया है आपका तिर्यक ऊंचाई को यल से दिखाते हैं, यल बराबर कितना है 2.8 मीटर है, तो 2.8 मीटर लिख लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे खर्च दिया है कि 500 रुपया प्रति मीटर, ठीक है। ये चित्र आपका बना। अब यहाँ से देखिए कि इसको यहाँ से मिला लेंगे जिससे देखने में अच्छा लगे शंकु। अब इस सवाल को चलिए लगाते हैं। पहले यहाँ पे लिखेंगे दिया क्या है, लिखिएगा दिया है, सवाल में क्या क्या दिया है पहले लिखेंगे तो आपका स्टेप बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि बेलन की, देखिए बेलन की ऊंचाई दिया है आपका, बेलन की ऊंचाई यस से दिखाएंगे, एच बराबर कितना है 2.1 है, तो 2.1 मीटर लिखेंगे। फिर देखिए बेलन का व्यास दिया है, बेलन का व्यास कितना है 4 मीटर है, तो 4 मीटर, तो यहाँ पे त्रिज्या ज्ञात कर लीजिएगा। तो देखिए त्रिज्या यहाँ पे क्या हो जाएगा, त्रिज्या व्यास का आधा, तो 4/2 बराबर 2 मीटर हो जाएगा। अब एक चीज़ बस यहाँ पे आपको समझना है कि बेलन की जो त्रिज्या है वही शंकु की भी त्रिज्या है, तो इसका मतलब यहाँ पे लिख सकते हैं बेलन की त्रिज्या बराबर, बेलन की त्रिज्या बराबर शंकु की त्रिज्या, दोनों की आधार आपका बराबर है तो दोनों का त्रिज्या भी बराबर होगा, तो शंकु की त्रिज्या, तो आर बराबर क्या हो जाएगा, आर बराबर 2 मीटर हो जाएगा। ये हो गया आपका 2 मीटर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या, पहले देखिए यहाँ पे ज्ञात क्या करना है कि देखिए ये कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो क्षेत्रफल चलिए इसके ज्ञात करते हैं। तो देखिए पूरे कैनवास ये जो बना है बेलन और यहाँ पे ऊपर जो शंकु लगा है, इसका पूरा कैनवास का क्षेत्रफल और फार्मूला क्या होगा। देखिए कैनवास का क्षेत्रफल, देखिए अब कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात करने का मतलब क्या हुआ कि बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करेंगे और इसके बाद शंकु का वक्र पृष्ठ, दोनों का योग करेंगे। तो देखिए इसका फार्मूला किस तरह लिखेंगे, तो फार्मूला आप लिखिएगा कि बेलन का वक्र पृष्ठ, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखिएगा, ठीक है, क्षेत्रफल प्लस शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल लिख लीजिएगा इस तरह, ठीक। अब देखिए फार्मूला लिखते हैं पहले इसके, फिर इसके बाद हल करते हैं। तो बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, पाई आर एच होता है, जबकि शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, पाई आर एल होता है।
यहाँ देखिए पाई आर पाई आर दोनों में, तो पाई आर पहले कॉमन ले लीजिएगा, तो यहाँ से हो जाएगा एच प्लस एल हो जाएगा। अब यहाँ पर मान रख लीजिएगा और रख के हल कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए पाई का मान कितना है 22/7 रखिए, और आर का मान कितना है, तो आर का मान देखिए 2 है, यहाँ पे 2 रख लीजिएगा। एच का मान कितना है, तो एच का मान देखिए 2.1 है, तो 2.1 रखिएगा, प्लस एल का मान कितना है 2.8 है, ठीक है। यहाँ पे एल का मान देख सकते हैं कि एल का मान कितना है, तिर्यक ऊंचाई शंकु का 2.8, यहाँ पे 2.8 रखिएगा, यहाँ पे 2.8 रखिएगा। फिर इसके बाद हल कीजिएगा। देखिए 22/7 कीजिएगा गुणा 2, इसको जोड़ लीजिएगा, ठीक है। इसलिए देखिए यहाँ पे कोई चिन्ह नहीं तो गुणा का बना सकते हैं, इसको जोड़ लीजिएगा, 8 8 1 9, 1 अंक पे दशमलव 2 2 4 हो जाएगा। अब देखिए 7 से कटेगा ना, तो देखिए 7 के 7, 7 7 49, 0 दशमलव कितना हो जाएगा 7 हो जाएगा, 7 7 49 हो गया आपका। अब गुणा कर लीजिए, ठीक है। तो 22 का 2 में गुणा करेंगे तो 22 दूना के 44 हो जाएगा और गुणा 0.7 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि गुणा कर लीजिए इसका पहले। देखिए 7 चौको 28 हासिल 2, 7 चौको 28 2 30, एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे दशमलव लगा लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा, पाई आर एच नहीं होता है, बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जो होता है 2 पाई आर एच होता है, ठीक है। तो यहाँ से पाई आर और यहाँ से पाई आर कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर 2h plus L हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ से क्या हो जाएगा, एच का मान तो रखें, यहाँ पे 2 का गुणा और कर लीजिएगा, 2 का गुणा कर लीजिएगा, ठीक है। तो जब 2 का गुणा करेंगे तो थोड़ा सा इसमें आप सवाल में इस तरह लगाइएगा, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहाँ पे लगाते समय, भूल गए हैं। तो देखिए यहाँ 22 बटा कितना है 7 है और गुणे 2 है, तो देखिए अब कोष्टक में क्या है, 2 का पहले गुणा करेंगे, 2 1 2, 2 दूना के 4, ठीक है, प्लस 2.8 हो जाएगा, ठीक। यहाँ से हो जाएगा 22 बटा के 7, ठीक है, और यहाँ गुणे 2 गुणे इसको जोड़ लीजिए, 8 2 10, 4 2 6 1 7, एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव लगेगा। देखिए 22 बटा के 7 गुणे 2 गुणे 7, दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं है, तो 7 से 7 आपका कट जाएगा और यहाँ पे गुणा कर लीजिए, 22 दूना के 44 हो जाएगा और मीटर में दिया है तो मीटर का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। देखिए इसीलिए बोल रहे हैं कि जब सवाल लगाइएगा आप बोर्ड के एग्जाम में थोड़ा ध्यान से मान को रखिएगा, कहीं पे कोई मान छूट ना जाएगा, पूरा सवाल आपका गलती हो सकता है। जैसे यहाँ पे हमें ध्यान चढ़ गया है, इसके वजह से यहाँ सवाल में हम संशोधन कर लिए, लेकिन पेपर में आप यदि ऐसी गलती आपसे होगा तो आप जल्दी सही नहीं कर पाएंगे। अब सवाल में देखिए क्या दिया है, चलिए सवाल देखते हैं। ये तो हो गया क्षेत्रफल निकल गया आपका, लेकिन यहाँ पे दिया है कि 500 रुपया प्रति मतलब एक मीटर स्क्वायर का खर्च कितना दिया है 500। देखिए यहाँ पे लिखिएगा कि 1 मीटर स्क्वायर का खर्च जो है, चूंकि 1 मीटर स्क्वायर का जो खर्च है कितना है 500 रुपया। जब 1 मीटर स्क्वायर खर्च 500 रुपया है तो 44 मीटर स्क्वायर का कितना खर्च आ जाएगा, तो 44 मीटर स्क्वायर का खर्च ठीक है, खर्च तो क्या हो जाएगा 500 में क्या करेंगे 44 का गुणा कर लेंगे। जैसे एक पेन का दाम 2 रुपया है तो 2 पेन का कितना 4 रुपया होगा ना, गुणा करना पड़ता है। तो उसी तरह 1 मीटर स्क्वायर का खर्च 500 है तो 44 मीटर क्या हो जाएगा 44 का गुणा कर लीजिए। चलिए गुणा करते हैं तो देखिए 5 चौक को 20, 5 चौक को 20 2 22, यहाँ पे 2 0 तो 2 0 और बढ़ जाएगा, ये हो जाएगा इतना रुपया। तो यही आपका क्या होगा आंसर हो जाएगा, यानी 22,000 रुपया क्या होगा खर्चा आएगा। तो आंसर यहाँ पे कैसे लिखेंगे, तो जो पूछा रहता है वही आंसर लिखा जाता है। तो चलिए आंसर देखिए क्या पूछा है उसी को लिखना है। तो यहाँ पे पूछा है कि प्रयुक्त कैनवास की लागत कितना होगा, तो यहाँ पे लिखिएगा कैनवास की लागत, ठीक है। यहाँ पे आंसर लिखिएगा कैनवास वास की लागत कितना है 22,000 रुपया, ठीक है। तो देखिए पूरे सवाल को एक बार देख लीजिए, ये आपके सामने है, पूरे सवाल को आप देख सकते हैं। तो ऐसे आपको लगाना रहेगा, इस सवाल को प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। देखिए आपके सामने अथवा में भी दिया है, तो इस सवाल को भी लगा देते हैं कि जिससे दोनों में से कोई भी प्रश्न आए तो आप लगा सकते हैं। देखिए यहाँ पे एक खिलौना त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले अर्धगोले पर अध्यारोपित है। इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई दिया है 15.5 सेंटीमीटर है। इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। पहले नंबर तो इसका चित्र बनाने का प्रयास करेंगे। चित्र चलिए बना के आपको बताते हैं, जैसे सवाल करा उसके अकॉर्डिंग चित्र बनाएंगे। कह रहा है कि एक खिलौना त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर वाले एक शंकु के आकार का है। तो पहले शंकु इधर बना लीजिएगा। चलिए ये शंकु आपका बन गया, ये हो गया आपका शंकु, ठीक। फिर कह रहा है कि 3.5 सेंटीमीटर त्रिज्या है, तो ये आपका क्या हो जाएगा त्रिज्या 3.5। चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं 3.5, ठीक है। सेंटीमीटर है तो आप सेंटीमीटर लिख लीजिएगा, ठीक है। इस तरह लिख लीजिएगा, आप साफ सुथरा लिखिएगा बोर्ड के एग्जाम में। आकार का है जो उसी त्रिज्या वाले एक अर्धगोले पर अध्यारोपित है, मतलब इसके मतलब ये हुआ कि इसके नीचे एक अर्धगोला भी बना है, तो आप इसके नीचे एक अर्धगोला भी इस तरह बना लीजिएगा, ठीक है, जिसकी त्रिज्या दोनों का क्या हो जाएगा बराबर है, ठीक है। इसलिए कि दिया है देखिए उसी त्रिज्या वाले अर्धगोले पर अध्यारोपित थी इस खिलौने की संपूर्ण ऊंचाई। अब संपूर्ण ऊंचाई देखिए, ये तो पहले ऊंचाई हो जाएगा। संपूर्ण ऊंचाई का मतलब क्या हुआ कि यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी संपूर्ण ऊंचाई यहाँ से दे चुका है कितना है, चलिए लिखते हैं फिर इसके बाद समझाते हैं। 15 दशमलव कितना है, 15.5 मीटर है संपूर्ण ऊंचाई। तो पहले नंबर आपको देखिए जब ये आपका अर्धगोला है तो जितना ये त्रिज्या होगा उतना ही तो ये भी भाग आपका होगा। 3.5 ये है तो 3.5 ये भी होगा, ठीक है। जब 3.5 ये है तो 3.5 ये होगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आपको क्या करना है कि पहले ये शंकु की ऊंचाई ज्ञात करना पड़ेगा। तो आप देखिए पहले यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ से देख लीजिए, ये ऊपर का भाग शंकु है और नीचे का भाग अर्धगोले की ऊंचाई है। तो यहाँ पे पहले आप निकालेंगे क्या, यहाँ पे लिखाएंगे निकालेंगे आप शंकु की ऊंचाई। देखिए शंकु की ऊंचाई ऊंचाई क्या हो जाएगा, तो आप पूरी ऊंचाई में से पूरा जो इतना टोटल ऊंचाई है उसमें से क्या करेंगे, और शंकु की ऊंचाई को यस दिखाते हैं, तो आप क्या कीजिए 15.5 में से क्या घटाएंगे, 3.5 घटा दीजिएगा, 3.5, चलिए घटा देते, 5 में से 5 गया 0, 5 में से 3 गया 2, दशमलव यहाँ पे लगेगा 12, इसका मतलब हुआ कितना, दशमलव के बाद 0 कोई मतलब नहीं होता, तो 12 सेंटीमीटर हो जाएगा। ठीक है, यदि सेंटीमीटर में दिया रहेगा तो सब सेंटीमीटर में रहता है, मात्रक लिखते समय हमेशा ध्यान दीजिएगा। ठीक है, मात्रक लिखते समय हमेशा ध्यान दीजिएगा, यदि सेंटीमीटर में दिया है तो सब कुछ आपका सेंटीमीटर में ही रहेगा। अब देखिए यहाँ पे जब भी शंकु देता है, और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, जब क्षेत्रफल की बात करता है तो आपको तिर्यक ऊंचाई पता होना चाहिए। तिर्यक ऊंचाई का मतलब ये जो है आपका तिर्यक ऊंचाई यहाँ से लेके यहाँ तक। तो पहले क्या करते हैं कि शंकु की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात करते हैं, तब जाके सवाल आपका हल होगा। तो शंकु की तिर्यक ऊंचाई देखिए कैसे आप ज्ञात करेंगे, तो इसका भी फार्मूला आप जानते रहिए कि शंकु की तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला जो होता है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई बराबर जो फार्मूला होता है, तिर्यक ऊंचाई को यल से दिखाते हैं, यल बराबर होता है अंडर रूट में R square plus H square. अब यहाँ पे आर का मान रखिए, तो देखिए आर का मान क्या है, 3.5 है, तो 3.5 का स्क्वायर कर लीजिएगा, प्लस एच का मान कितना है, तो एच का मान देखिए कितना है, 12 है, तो 12 का स्क्वायर कर लीजिएगा। ठीक, अब इसी को हल करते हैं। देखिए यहाँ पे कैसे हल करेंगे, 3.5 का स्क्वायर कीजिएगा, तो जब 3.5 का स्क्वायर आप करेंगे तो देखिए स्क्वायर करेंगे तो 12.25 आएगा, और 12 की स्क्वायर 144 होगा। अब इसको जोड़ लीजिए आप, कैसे जोड़ेंगे तो 4 2 6, 4 1 5, कितना हो जाएगा आपका 156 दशमलव। देखिए हम पहले से गुणा किए हैं और जोड़े हैं, इसलिए यहाँ पे डायरेक्ट लिखते रहे ना। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि 156.25 का वर्गमूल निकाल लीजिएगा, कितना होगा, तो 125 आता है, सीधे सीधा 125। ठीक है, देखिए यहाँ पे दशमलव कैसे लगाएंगे, जब दो अंक पे रहता है तो एक अंक पे दशमलव लगा लेते हैं, यानी कि 12.5 सेंटीमीटर होगा। तो इस तरह आप निकालिएगा। ठीक है, ये हो गया आपका यल का मान। अब चलिए इसके पूरा जो खिलौना ये है ना, इस खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालते हैं ना, तो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा इसका, तो लिखिएगा खिलौने का संपूर्ण पृष्ठीय या कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, कुल पृष्ठीय ना, पृष्ठीय क्षेत्रफल। फार्मूला क्या होगा, तो देखिए अर्धगोले का, देखिए पहले अर्धगोला है तो अर्धगोला लिखिएगा, चित्र एक बार देख लीजिए। देखिए यहाँ पे अर्धगोला है, फिर शंकु है, तो लिखिएगा अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्ध गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल, शंकु का पृष्ठीय क्षेत्रफल। चलिए ठीक है, अब यहाँ पे फार्मूला रखते हैं। अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है 2 पाई are square होता है, क्या होता है 2 पाई are square. और शंकु का क्या होता है, तो शंकु का हो जाता है, अभी फार्मूला बताए थे, क्या होता है पाई आर एल होता है। पहले इसमें से देखिए कॉमन क्या है, तो देखिए यहाँ पाई यहाँ आर है, तो पाई आर कॉमन है, तो पाई आर कॉमन ले लीजिए जिससे हल करने में आसानी हो। यहाँ पे 2r हो जाएगा, यहाँ पे एल हो जाएगा। यहाँ पाई का मान रखिएगा 22/7, आर का मान कितना दिया है, तो आर का मान चलिए देख लीजिए 3.5 है, तो यहाँ पर रखिएगा 3.5, 3.5 हुआ। कोष्टक में 2 गुणे आर का मान अभी रखें 3.5, तो 3.5 होगा। और यल का मान कितना है, तो तिर्यक ऊंचाई अभी निकालें, यल का मान 12.5, यहाँ पर रखिएगा 12.5। अब इसी को हल करना था कि 7 5 35 यानी 0.5 होगा। ये हुआ 22 गुणे 0.5, अंदर का हल करते देखिए 2 5 10, 2 3 6 1 7 यानी 7.0 होगा, प्लस यहाँ पे 12.5 हो जाएगा। अब देखिए पहले 5 का गुणा कर लेते, देखिए 5 दूना के 10, 5 दूना के 10 की 11, एक अंक पे दशमलव, तो एक अंक पे दशमलव लगा लीजिए और गुणा का चिन्ह। अब इसको जोड़ लीजिए, देखिए 5 होगा, 7 2 9 यानी 19.5 हो जाएगा। अब देखिए गुणा कैसे करेंगे, तो ये होगा 11, दशमलव के बाद जीरो का कोई मतलब नहीं होता, तो 11 195.5। अब गुणा कर लेते हैं, तो यहाँ पे गुणा करेंगे तो 11 5 55 हासिल 5, 11 99, 99 और 5 104, यानी कि अब हासिल 10 लग गया आपका। 11 के में 11 और 10 21, ठीक है। का अंक पे दशमलव है तो एक अंक पे दशमलव, तो एक अंक पे दशमलव लगा लीजिएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। और यही क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का आंसर हो जाएगा। क्या होगा इस प्रश्न का आंसर। देखिए आपसे पूछा क्या है लास्ट में, तो यहाँ पे पूछा है संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, तो आंसर देखिए लास्ट में आप लिखिएगा यहाँ पे आंसर कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर आप क्या लिखेंगे, बराबर कितना आया है 214.5 सेंटी। देखिए मात्रक लिखना मत भूलिएगा, बार बार सवालों में बता रहे हैं कि सेंटीमीटर का स्क्वायर है तो सेंटीमीटर का स्क्वायर, मात्रक लिखना मत भूलिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस पूरे सवाल को आपको लगाना था। एक बार सवाल पूरा देख सकते हैं आपके कैसे लगाया गया है, ठीक है। देखिए यहाँ तक आपका प्रश्न हो गया। टोटल 6-6 नंबर का जो प्रश्न थे आप सभी को हल कराए हैं। अब चौथे नंबर के प्रश्न को देखते हैं। इस सवाल को देखिए कैसे आप हल करेंगे। ये भी आपके 6 नंबर का ही प्रश्न रहेगा कि भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण क्रमशः दिया है 45 अंश 60 अंश। मीनार की ऊंचाई ज्ञात करना है आपको। तो मीनार की ऊंचाई देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, ठीक है।
देखिए इस सवाल को लगाने से पहले आपको चित्र बनाना आना चाहिए। तो आपको चलिए चित्र बना के पहले बताते हैं कि इसका चित्र कैसे बनेगा। यदि आप चित्र बना लिए तो आप सवाल लगा लिए, ठीक है। तो पहले आपको स्केल से ही बनाना बताते हैं। तो देखिए पहले नंबर क्या क्या है कि भूमि के एक बिंदु से 20 मीटर ऊंचा भवन है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, 20 मीटर ऊंचा पहले भवन बना लीजिएगा, ठीक है। इस तरह एक लाइन खींच लीजिएगा, पूरा भवन नहीं बनाना, बस एक लाइन इस तरह खींचिएगा, यही आपका क्या हो जाएगा, भवन हो जाएगा। तो कितना है, 20 मीटर ऊंचा है, तो यहाँ पे ये 20 मीटर है, ये क्या हो गया आपका 20 मीटर, यानी यहाँ से यहाँ तक इसकी ऊंचाई हो गया 20 मीटर। चलिए इतना चीज़ तो समझ में आ गया कि 20 मीटर ये है। फिर इसके बाद क्या रहा है कि ऊंचे भवन के शिखर पर, यानी यहाँ शिखर पर जो है एक संचार मीनार है, मतलब एक संचार मतलब टावर समझ लीजिए, इसको भी थोड़ा सा ऐसे बना लीजिएगा। एक संचार मीनार है, एक संचार मीनार के तल और शिखर, यानी इसके तल को और इसके क्या कहा शिखर को कहीं बिंदु ए पर इस तरह देखा जा रहा है। तो पहले आप क्या कीजिएगा, यहाँ से देखिए आपको क्या करना क्या है, आप ऐसे एक लाइन खींच लीजिएगा पहले, एक भूमि, मतलब इस तरह लाइन खींचिएगा तो समझ लीजिएगा ये भूमि है, इस तरह लाइन खींचिएगा। लाइन खींचने के बाद आपको क्या करना है कि इसके तल को, ठीक है, संचार मीनार इसके तल को यहाँ से आप मिलाइएगा, मिलाने के बाद फिर इसके शिखर को मिला लीजिएगा यहाँ से, ठीक, मिला लिए। अब मिलाने के बाद देखिए क्या है कि 20 मीटर ऊंचा भवन हो गया। ये 45 अंश देख रहा है, फिर 60 अंश, तो पहले इसके तल को देख रहा है तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ये आपका होगा 45 अंश। फिर इसके शिखर को देख रहा है तो यहाँ पे शिखर कितना, 60 अंश। अब यहाँ त्रिभुज का नाम अपने मन से देखिए A B C D रख लेंगे। और यहाँ पे क्या पूछा, मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। मीनार की ऊंचाई का मतलब क्या हुआ आपका कि यहाँ से ये मीनार की ऊंचाई मतलब संचार मीनार है। देखिए यहाँ पे मीनार की ऊंचाई मतलब संचार मीनार है, यहाँ पे देख लीजिए मीनार की ऊंचाई का मतलब क्या हुआ, संचार मीनार, यानी इसकी ऊंचाई ज्ञात करना है। तो इसकी ऊंचाई को स्मॉल एच मीटर मान लीजिएगा, ठीक है। अब जो चीज़ मानिएगा यहाँ पे लिख लीजिएगा कि माना, माना, ठीक है। माना लिखने के बाद देखिए आपको क्या लिखना है, लिखना है कि संचार मीनार की ऊंचाई, ठीक है, संचार मीनार की ऊंचाई बराबर क्या है, CD बराबर एच मीटर, एच मीटर मान लिए आप, ठीक है। अब देखिए इसके जो आधार होता है यहाँ पे कुछ मान नहीं दिया रहता तो यहाँ पे आप यक्स मान लेंगे, यानी यहाँ पे मानेंगे AB बराबर यक्स मीटर, ठीक है, इस तरह मान लेंगे आप। इसलिए जब दो कोण देता है तो दो त्रिभुज बनता है। अब चलिए अब हल करते हैं। तो पहले इस त्रिभुज में चलते हैं, लिखेंगे त्रिभुज ABC में, ABC में। जब ABC में चलेंगे तो देखिए ये कोण पता है 45 अंश, इसके अकॉर्डिंग ये लंब हुआ आधार हुआ। जब लंब और आधार पता रहता तो कौन सा फार्मूला लगता है, लगता है टेन, टेन और यहाँ पे ए है तो टेन ए बराबर लीजिए कितना, लंब बटा के आधार फार्मूला लिखिएगा, लंब बटा के आधार।
यहाँ लंब का मान कितना है तो BC है तो BC रखिएगा। आधार कितना है AB है तो AB रख लीजिएगा। tan A का मान 45 अंश तो 45 अंश रखिएगा। लंब का मान कितना है 20 है तो 20 करिएगा, अपान AB का मान कितना है यक्स है तो यक्स कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए tan 45 अंश का मान, इतने सवाल आपको पढ़ा रहे हैं, tan 45 अंश का मान आप सभी को याद हो गया होगा। tan 45 अंश का मान 1, 20 बटा के यक्स, यक्स का 1 में गुणा करेंगे तो यक्स बराबर 20 मीटर। यक्स का मान पता चला कि 20 मीटर हुआ। तो ये तो पूछा नहीं आपसे, आपसे जो पूछा उस सवाल को देखिए। आपसे पूछा है मीनार की ऊंचाई, तो मीनार की ऊंचाई के लिए कौन सा त्रिभुज लेंगे, ABD लेंगे। तो चलिए इस त्रिभुज में चलते हैं, तो लिखिएगा त्रिभुज ABD में। अब ABD में चलेंगे तो इस यहाँ पे भी आप ध्यान दीजिए कि ABD में क्या होगा, ये लंब पता है पूरा, ये आधार पता है, तो यही फार्मूला tan वाला ही लगेगा। तो यहाँ पे भी फार्मूला लिखिएगा कि tan A बराबर लंब बटा के आधार, लंब बटा के आधार। इसके लिए लंब क्या है आपका, तो इसके लिए लंब देखेंगे तो आपका पूरा क्या है BD है, पूरा क्या है BD है, तो BD बटा के AB लिखिएगा, तो BD बटा के AB। अब यहाँ पर tan A का मान कितना है, तो इस त्रिभुज के लिए, त्रिभुज ABD के लिए, ABD के लिए कोण क्या है 60 अंश, तो यहाँ पे 60 अंश रखिएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा tan 60 अंश बराबर, अब देखिए BD की जगह क्या है, BD का मान जो 20 प्लस h रखेंगे ना, इसलिए कि यहाँ तक BC का मान 20 दिया है, फिर ऊपर h दिया है तो 20 प्लस h हो जाएगा। यहाँ पे रखिएगा BD की जगह पे 20 प्लस h अपान AB का मान कितना है यक्स है। अब यहाँ पर tan 60 अंश का मान कितना होता है, तो करड़ी में 3 होता है, ये 20 प्लस h अपान यक्स हो जाएगा। अब तिरिया गुणा कर लीजिए तो यक्स का करेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स करड़ी में 3 होगा, यहाँ पे 20 होगा प्लस h हो जाएगा। अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कि यक्स का मान 20 दिया ना, तो इसको बाद में रखिएगा, पहले क्या करते हैं कि यहाँ से 20 को पक्षांतर करते हैं, तो यक्स करड़ी में 3 माइनस 20 और बराबर h हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे लिखेंगे कि इसको समीकरण चलिए मान लेते हैं, और यहाँ पे लिखते हैं कि समीकरण 1 में यक्स बराबर 20 रखने पर, देखिए यक्स बराबर आपका कितना आया 20 आया, तो यक्स बराबर 20 रखने पर चलिए रख के हल कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे यक्स करड़ी में 3 माइनस 20 बराबर एच, यक्स की जगह आप कितना रखेंगे आप, यक्स के जगह पे रखिएगा आप 20 रख लीजिएगा, और करड़ी में 3 है तो करड़ी में 3 कर लीजिएगा, और माइनस 20 एच। इन दोनों में देखिए 20 कामन है तो 20 कामन ले लीजिएगा, यहाँ पे करड़ी में 3, जब 20 कामन बाहर निकल जाएगा तो ये बचेगा आपका, यानी एच बराबर कितना आया 20 करड़ी में। इस तरह आप इसको घेर सकते हैं। देखिए आपको सवाल में कड़ी 3 का मान यदि दिया रहेगा, ठीक है, एक चीज़ ध्यान दीजिए, कड़ी 3 का मान दिया रहेगा तो आप कड़ी 3 का मान रख लीजिएगा, या अन्यथा मत भी रखिए, कोई दिक्कत नहीं है ना। जब दिया रहता तो रखना अनिवार्य होता है और नहीं दिया रहता तो कोई जरूरी नहीं होता है। तो आप यहाँ पे आंसर लिख सकते हैं। यहाँ से क्या लिखेंगे आंसर में, लिखेंगे कि संचार मीनार की ऊंचाई, संचार मीनार, ठीक है, मीनार की ऊंचाई h बराबर क्या होगा, 20 करड़ी में 3 माइनस 1 मीटर। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको हल करना था। चलिए एक बार पूरे सवाल को आप देख लीजिए जो लगाए, तो देखिए पूरे सवाल को आप ध्यान से एक बार इस सवाल को जरूर देख लीजिए, ठीक है। देखिए अगला नंबर का सवाल देखिए अथवा में है, ये भी आपका 6 नंबर का सवाल रहता है। सवाल क्या है कि 500 मीटर की ऊंचाई पर एक नदी के ऊपर उड़ रहे एक हवाई जहाज से नदी के दो किनारों पर स्थित सम्मुख बिंदुओं के अवनमन कोण दिया। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे कौन सा कोण है, अवनमन कोण क्रमशः 45 अंश और 30 अंश है। तो नदी की चौड़ाई आपको ज्ञात करना है। तो देखिए नदी की चौड़ाई ज्ञात करना है, तो देखिए मान लीजिए ये क्या है आपका, एक ऐसे लाइन खींच लीजिएगा और यही मान लीजिएगा कि आपका नदी है, ठीक है, ये नदी है। अब नदी के ऊपर क्या है, हवाई जहाज है, तो ये मान लीजिए एक बिंदु ले लीजिएगा और यही हवाई जहाज होगा। तो यहाँ पे बैठा एक व्यक्ति जो है इसके एक किनारे को देख रहा है, फिर दूसरे किनारे को देख रहा है, ठीक है, और अवनमन कोण देख रहा है। तो जैसे बना रहा है इसी तरह बनाएगा, इसको यहाँ से मिला लीजिएगा और इसको यहाँ पे मिला लीजिएगा, ठीक है। यानी कि आप ये समझ सकते हैं कि ये नदी है, नदी के ऊपर उड़ रहा है हवाई जहाज, हवाई जहाज में से एक व्यक्ति एक सिरे को देख रहा है, दूसरे सिरे को देख रहा है, लेकिन अवनमन कोण बना रहा है। तो अवनमन कोण का मतलब होता है कि ऊपर से नीचे कोई देख रहा है, तो ये आप ऐसे बना सकते हैं, ठीक है, इस तरह बनाइएगा। तब यहाँ पे कोण लेना है, तो मान लीजिए 45 अंश का कोण यहाँ पे बनेगा, क्या बनेगा, 45 अंश, और यहाँ पे ये 30 अंश कोण बनेगा, ठीक है। अब देखिए ये एकांतर कोण के नियम से जब ये 45 है तो ये भी आपका कितना होगा, 45 अंश होगा। यहाँ पे ये 30 है तो ये कितना हो जाएगा, ये भी 30 अंश हो जाएगा। और एक चीज़ बस क्या कीजिएगा कि ये हवाई जहाज़ की ऊंचाई ज्ञात कर लीजिएगा कि ये कितने ऊंचाई पर है। तो सीधे आपको क्या करना है, ज्ञात करने का मतलब सीधे इसको ऐसे मिला लीजिएगा, यानी हवाई जहाज़ इतनी ऊंचाई पर उड़ रहा है। इसका नाम दे दीजिएगा A B C और यहाँ पे आप D ले लीजिएगा। देखिए इस त्रिभुज में भी दो त्रिभुज, मतलब कि इसमें भी आपके क्या बन रहे हैं, दो त्रिभुज। यहाँ पे AD को मान लीजिएगा यक्स और BD को मान लीजिएगा वाई और हवाई जहाज की ऊंचाई को मान लीजिएगा एच। चलिए अब यहाँ पे आपसे जो चीज़ पूछता है उसी को माना जाता है। तो मान लीजिए माना, क्या मानेंगे, यहाँ पे है कि नदी की चौड़ाई, तो यहाँ पे लिखिए नदी की चौड़ाई, चौड़ाई क्या हो जाएगा, तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक यक्स है और डी से लेके बी तक वाई है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, यक्स प्लस वाई हो जाएगा, यानी नदी की चौड़ाई यक्स प्लस वाई हो जाएगा। हवाई जहाज की ऊंचाई क्या है, तो हवाई जहाज की ऊंचाई एच माना है, तो यहाँ पर लिख लीजिएगा हवाई जहाज की ऊंचाई जो है, ऊंचाई एच मीटर, यानी इतने ऊंचाई पर उड़ रहा है। अब इसमें दो त्रिभुज बन रहा है, तो दोनों त्रिभुज में चलिए हल करते हैं। पहले चलिए इस त्रिभुज में चलते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये त्रिभुज के हिसाब से देखेंगे तो ये लंब होगा, ये आधार होगा। जब लंब और आधार पता होता है तो टेन फार्मूला लगता है। तो यहाँ पे त्रिभुज का नाम लिखते हैं और लिखते हैं यहाँ पे त्रिभुज ADC में, ADC में जब ADC में चलेंगे तो टेन सी बराबर क्या, टेन ए है ना, टेन, यहाँ पे कोण ए है तो ए रखिएगा और यहाँ पे लिखिएगा लंब बटा के आधार, फार्मूला आपका होता है लंब बटा के आधार। लंब कितना हुआ एच है तो एच रखिएगा और यहाँ से आधार कितना है यक्स है तो यक्स कर लीजिएगा। देखिए सो फ्रेंड्स यहाँ पे ये चीज़ तो लिख सकते हैं, लेकिन साथ में आप लिखिएगा AD, लंब कितना है BC है ना, तो यहाँ पे लिखिएगा, सॉरी यहाँ पे क्या लिखना है आपको, देखिए DC लिखना है ना, ये अक्षर लिखना जरूरी होता है इसलिए कि जैसे पता चले एग्जामिनर को कहाँ पे क्या रखे हैं। DC का मान DC अपान AD लिख लीजिएगा, ठीक है, इस तरह आपको लिखना पड़ेगा। अब देखिए टेन ए का मान कितना है 45 अंश है ना, तो ए का मान 45 अंश यहाँ पे रखेंगे, 45 अंश बराबर DC का मान एच है तो एच बटा के यक्स कर लेंगे और टेन 45 अंश का मान कितना है तो टेन 45 अंश का मान 1, तो एच बटा के यक्स हो जाएगा, ठीक है। अब तिरिया गुणा कर लीजिए, यक्स का एक में करेंगे तो यक्स हो जाएगा, यहाँ पे एच हो जाएगा। लेकिन देखिए एक चीज़ और बताना आपको है यहाँ पे सवाल में, देखिए सवाल में दिया क्या है कि 500 मीटर की ऊंचाई पर एक नदी के ऊपर उड़ रहे हवाई जहाज, यानी ये जो ऊंचाई दिया है सवाल में दे चुका है कितना 500 मीटर, ये लिखना मत भूलिएगा आप लोग, ठीक है। यहाँ एच का मान कितना दिया है 500 मीटर दे चुका है सवाल में। अब देखिए ये चीज़ पता चल गया कि यह एच का मान 500 है तो यक्स बराबर एच आया है, तो यहाँ से क्या करेंगे यक्स बराबर एच की जगह पे 500 रख लेंगे, यानी 500 मीटर ये होगा, ठीक है। चलिए इतना चीज़ तो आपको ज्ञात कर लिए। अब चलिए अगले नंबर के त्रिभुज पे, ये त्रिभुज क्या है इसमें चलेंगे कि BDC में। अब क्या लिखेंगे त्रिभुज BDC में। जब BDC में चलेंगे तो इस त्रिभुज का नाम लिए तो इसमें भी आपका देखिए कि पता है क्या आपको, देखिए लंब पता है और आधार पता है, तो आपको वही फार्मूला लगाना है टेन वाला कि टेन बी बराबर लंब बटा के आधार, आधार लंब इसमें क्या है DC है और आधार क्या है BD है। टेन बी का मान देख लीजिए, एक बार दिखा देते हैं कि कौन कहाँ पे मान रखना है। बी की जगह पे 30 अंश, एच के जगह पे आप कितना रखेंगे 500 और ये रख लेंगे वाई, ठीक है। तो टेन बी के जगह पे कितना रखना है 30 अंश, DC के जगह पे कितना रखना है 500 और BD के जगह पे वाई रखना है। टेन 30 अंश का मान कितना होता है तो टेन 30 अंश का मान होता है 1 बटा के रूट में 3, यहाँ हो जाएगा ये 500 और बटा के वाई हो जाएगा। अब तिरिया गुणा कर लीजिए तो वाई का एक में करेंगे तो वाई ये कितना हो जाएगा 500 कड़ी में 3, तो वाई का मान पता चल गया कि इतना है। अब नदी की चौड़ाई आंसर देखिए कैसे लिखेंगे, तो आंसर में लिखेंगे कि नदी की चौड़ाई जो आप माने थे, तो यहाँ लिखिएगा नदी की चौड़ाई, चौड़ाई क्या हो जाएगा, यक्स प्लस वाई माने थे, तो यक्स के जगह कितना आया है मान, तो देखिए यक्स के जगह 500 और वाई के जगह 500 कड़ी में 3, तो यहाँ लिखिएगा 500 प्लस 500 करड़ी में 3। देखिए दोनों में से आपको 500 कॉमन ले लेंगे तो 500 हुआ, यहाँ पे लिखेंगे 1 प्लस करड़ी में 3। आप यहाँ पे चाहेंगे तो कड़ी 3 का मान भी रख के इसको आगे भी हल कर सकते हैं। सवाल में तो दिया नहीं कड़ी 3 का मान, तो इतना ही पे आप छोड़ सकते हैं, ठीक है। या इसके आगे हल करना रहेगा तो कड़ी 3 का मान 1.732 रख के हल कर लीजिएगा, ठीक है। इस सवाल को ऐसे आपको लगाना था। चलिए एक बार सवाल पूरा देख लीजिए, ये सवाल आए पेपर में तो आप इस प्रकार से इस सवाल को लगा लीजिएगा, ठीक है। देखिए आपका पांचवा नंबर का जो सवाल है, ध्यान दीजिएगा, निम्नलिखित बारंबारता बंटन का माध्य, ठीक है, 62.8 है और सभी बारंबारताओं का योग 50 है, तो लुप्त बारंबारता F1 और F2 का मान ज्ञात करना है। देखिए यहाँ से दो चीज़ क्लियर होगा कि आपको समांतर माध्य वाला सवाल कैसे लगाया जाता है, ये क्लियर हो जाएगा कि समांतर माध्य से संबंधित आपके बोर्ड के एग्जाम में सवाल पूछता है, तो जो विधि से इसको लगाएंगे इसी विधि से उन सवालों को भी लगाना रहता है। अब देखिए कैसे आप लगाएंगे, तो पहले नंबर पर तो वर्ग अंतराल दिया है, तो यहाँ पर लिखिएगा वर्ग अंतराल, ठीक है, वर्ग अंतराल, यहाँ पे लिखिएगा बारंबारता, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा आवाज़ में लचीलापन कुछ आ रहा होगा, ठीक है, आवाज़ तो आप समझ लीजिए कि आपको 2 घंटे से पढ़ा रहे हैं ये चीज़, तो आप जान ही रहे हैं कि लगातार पढ़ाने से क्या होता है, ठीक है। बारंबारता, यहाँ पे आप पहले वर्ग अंतराल जो दिया है वर्ग अंतराल लिख लीजिए, कितना है, 0 से 20 है, और 20 से कितना है 30, 20 से 40 है, 40 से 50, 40 के बाद 60 है, 60, ठीक है। पूरे सवाल को देखिए, 40 के बाद 60, और 60 से कितना आपका दिया है, 60 से 80, और 80 से दिया है आपका 100, और 100 से दिया है 120, 100 से दिया है आपका, 100 से दिया है 120, ठीक है। इसके बाद देखिए बारंबारता कितना दिया है, तो बारंबारता 5, F1 10, F2, ठीक है, 7, फिर 7 दिया है, 8 दिया, 50 दिया है, 7 है, देखिए यहाँ पे 8 दिया है तो यहाँ पे 8 लिख लीजिए, ठीक है, 8 लिख लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, आप ऐसे स्केल से खींचिएगा पहले, और यहाँ से आप इसको ऐसे खींच लीजिएगा। खींचने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से इसको भी ऐसे खींच लीजिएगा पूरे माथे तक।
और यहाँ से इसको भी खींच लीजिएगा जिससे थोड़ा सवाल देखने में और अच्छा लगे, ठीक है। इतना काम कर लीजिएगा। देखिए अभी बताएंगे कि थोड़ा सा बढ़ा क्यों है। अब देखिए यहाँ पे सवाल में दिया है कि बारंबारताओं का योग यहाँ 50 लिखा है ना, तो यहाँ पे आपका 50 दिया है। ये कितना है बारंबारताओं का योग 50। चलिए आपको सवाल में तो भी दिया है यहाँ पे 50, इसको बाद में लिखते हैं ना, इसको यहाँ पे ना लिख के इसको बाद में लिखेंगे। क्यों लिखेंगे अभी समझ में आ जाएगा। अब देखिए जब भी इस प्रकार से आपको सवाल में माध्य पूछे और वर्ग अंतराल दिया रहे तो पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे ज्ञात करना पड़ेगा मध्य बिंदु। मध्य बिंदु कैसे ज्ञात करते हैं, तो x1 plus x2 रहेगा, x1 नहीं रहता ना यहाँ पे, यहाँ पे तो यक्स का मान रहता है, ये क्या रहता है आपका यक्स का मान रहता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे चलिए मध्य बिंदु यक्स बराबर L1 plus L2 बटा के 2, ठीक है। इस तरह आपको ज्ञात करना पड़ेगा। एक आपको ज्ञात करके बताते हैं कैसे ज्ञात होगा। तो देखिए ये इधर का मान L1 होता है, इधर का मान L2 होता है, तो यहाँ पे L1 plus L2 बटा के 2 होता है, तो 0 प्लस 20 बटा के 2 कर लीजिए, कितना हो जाएगा 20 बटा के 2, यानी कुल मिला के आ गया आपका 10, ठीक है। अब देखिए इसके बीच में कितने कितने का अंतर है, तो जब अंतर देखेंगे इन सब में ध्यान से देखिएगा, 0 से 20, 20 से 40, यानी 40 में से 20 घटाएंगे 20, 60 में से 40 घटाएंगे 20, 80 में से 60 घटाएंगे 20, यानी सब में वर्ग अंतराल देखेंगे तो 20 20 का आ रहा है। तो इसका मतलब ये 10 जो दिया है ना, इसमें आप क्या करेंगे 20 20 जोड़ते चले जाएंगे, 20 का अंतर है तो 20 20 जोड़ते चले जाएंगे। तो 10 में 20 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, तो 10 में 20 जोड़ेंगे 30, और 30 में 20 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 50, 50 में 20 जोड़ेंगे तो 70, और 70 में 20 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, 70 में तो 90 हो जाएगा, और 90 में जोड़ेंगे तो 110 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कर लिया आप। अब देखिए अगला स्टेप में क्या करना रहता है, तो आप फिर स्केल से ऐसे खींच लीजिएगा। अगला स्टेप में आपको क्या करना रहता है कि एफ एक्स, देखिए ये पूरे एफ का मान होता है, ये यक्स का मान, तो आपको एफ गुणे यक्स ज्ञात करना पड़ता है। यानी 5 का 10 में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा 50, F1 का 30 में करेंगे तो कितना हो जाएगा 30 F1 होगा, 10 का 50 में करेंगे कितना हो जाएगा 500 होगा, 70 का F2 में करेंगे कितना हो जाएगा तो 70 F2 हो जाएगा, 7 का 90 में करेंगे तो 9 7 63, 630 होगा, 8 का करेंगे तो 11 88, यानी 810 हो जाएगा। इस तरह आप गुणा करके लिखना रहता है जब आपको माध्य ज्ञात करना रहेगा तब। अब देखिए अगला स्टेप में क्या करना रहता है कि सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करना पड़ता है। सिग्मा पहले एफ ज्ञात कीजिए, एफ का मतलब इन सभी का योग, तो पहले जो अक्षर रहेगा ना यहाँ पे तो उसको लिखिएगा। तो देखिए F1 plus F2 plus इन सबको जोड़ लीजिए। देखिए 5 में 10 जोड़ेंगे 15, 15 और 7 22, 22 में 8 जोड़ेंगे 30 हो जाएगा। ये कुल मिला के आया आपका 30, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं कि सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करते हैं। तो sigma F x का मतलब इन सभी को जोड़ेंगे, ठीक है। देखिए इसको जोड़ेंगे तो कैसे जोड़ेंगे, तो सिग्मा एफ एक्स बराबर, देखिए यहाँ पे जगह नहीं है तो इसलिए यहाँ पे लिख दे रहे हैं, लेकिन आप लोग थोड़ा सा ध्यान से लगाइएगा, पेज आपको बड़ा मिलेगा, ठीक है। सिग्मा एफ एक्स में पहले अक्षर वाला जो रहेगा उसको लिखिएगा। तो देखिए 30 F1 plus 70 F2 plus, देखिए आपको क्या करना है, 50, 500, 630 और 880 को जोड़िएगा तो ये आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिख देते हैं 2060 आएगा, कितना आएगा 2060 आ जाएगा ना, यानी कि यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 2060 है, यानी ये सिग्मा एफ एक्स का मान है। किसका मान है? सिग्मा एफ एक्स का मान 2060 है, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आप सवाल लगाएंगे कैसे, यहाँ पे एक चीज़ सवाल में दिया है कि बारंबारताओं का योग कितना दिया है, बारंबारताओं का योग 50 दिया है, तो यहाँ पे लिखिएगा सिग्मा एफ एक्स बराबर जो आ रहा है बारंबार सिग्मा एफ जो आ रहा है यही बारंबारता है ना, इन्हीं बारंबारताओं का योग है, यानी सिग्मा एफ का मान दिया है आपका F1 plus F2 plus 30, और सिग्मा एफ का मान कितना दिया है सवाल में 50। एक बार देख भी सकते हैं, फिर से दिखा दे रहे हैं सवाल में बारंबारताओं का योग 50 दिया है, तो आप सिग्मा एफ की जगह 50 रखिएगा और बराबर यहाँ पे हो जाएगा F1 plus F2 plus 30। अब 30 को इधर कीजिएगा तो 50 माइनस 30 बराबर F1 plus F2, घटाइएगा ये 20 होगा, यहाँ पे हो जाएगा F1 plus F2, यानी कुल मिला के F1 plus F2 बराबर सीधा से लिख सकते हैं 20, और इस समीकरण नंबर आपका हो जाएगा ए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या होता है कि यहाँ पे आपको सवाल में माध्य भी दिया है, क्या दिया है माध्य, तो आपका माध्य बराबर फार्मूला क्या होता है तो उसको लिखते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे माध्य लिखिएगा या समांतर माध्य लिखिएगा, तो सवाल में माध्य लिखा है शब्द, सिर्फ माध्य लिखिएगा। और माध्य का फार्मूला होता है सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ। यहाँ पे देखिए माध्य कितना दिया है आपका, तो माध्य देखेंगे तो 62.8 दिया है, तो यहाँ पे रखिएगा 62.8, यहाँ पे हो जाएगा 62.8 बराबर सिग्मा एफ एक्स का मान कितना है, तो सिग्मा एफ एक्स का मान ये है, तो इसको यहाँ पे लिखेंगे कितना है 30 F1 plus 70 F2 plus 2060 अपान सिग्मा एफ का मान कितना है, तो सिग्मा एफ का मान देखिए आपका दिया है, कहाँ गया सिग्मा एफ का मान 50। देखिए सिग्मा एफ का मान कितना है 50, तो यहाँ पे आप 50 रखिएगा, कितना रखना है आपको 50, तो यहाँ पे आप 50 रख लीजिएगा, ठीक है। अब पहले इसको क्या करते हैं कि ऊपर देखिए अंश से जब देखेंगे तो आपका यहाँ से कितना कॉमन है, 10 कॉमन है, तो पहले इसको कॉमन लेके छोटा बना लीजिए। तो यहाँ पे लिखेंगे 62.8 बराबर 10 कॉमन ऊपर से लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 3 F1 plus 7 F2 plus 10 इससे में से कॉमन हो जाएगा तो 206 हो जाएगा अपान 50। देखिए 1 0 से 1 0 कट जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हो गया 62.8 बराबर 3 F1 plus 7 F2 plus 206 बटा के 5, 5 का गुणा तिर्यक कर लीजिए, तो 5 के इधर गुणा कर लेते, देखिए 5 का गुणा करेंगे 5 बटे 40, ठीक है, 5 बटे 40 हासिल 4, 5 दूना के 10, 4 14, 5 का 30, 1 31, एक अंक पे दशमलव, एक अंक पे दशमलव लगा लीजिएगा। यहाँ पे हो जाएगा 3 F1 plus 7 F2 plus 206 206 का पक्षांतर कीजिएगा तो देखिए 314, दशमलव के बाद 0 कोई मतलब नहीं है, तो माइनस इधर आके 206 हो जाएगा। ये हुआ 3 F1 plus 7 F2। Common ले लीजिएगा, कॉमन करेंगे 314 में से 206 घटाइएगा तो देखिए 14 में 6 गया 8 होगा, यहाँ से हासिल दिया है तो यहाँ बचेगा आपका 0, 0 में से 0 गया 0 और 3 में से 2 गया 1, यानी 108 बचेगा। ठीक है, 108 लिया होगा 3 F1 plus 7 F2, 7 F2। अब इसको सही से लिख लीजिए थोड़ा सा क्रम से, देखिए 3 F1 plus 7 F2 बराबर 108, 108 है ना, यहाँ पे 108। ये समीकरण नंबर आप इसे कितना मानेंगे, चलिए समीकरण नंबर इसको 2 मान लेते हैं। तो समीकरण 1 और 2 को एक जगह रख के हल कीजिए। चलिए हल करते हैं। तो देखिए समीकरण नंबर 1 क्या है आपका, F1 plus F2 बराबर 20 है। तो समीकरण नंबर 1 में लिखिए कि F1 plus F2 बराबर कितना आया है, एक बार देख लेते हैं, 20 है ना, तो 20 रखिएगा, 20 है तो यहाँ पे 20 रखिएगा। ये समीकरण नंबर 1 आपका है। समीकरण नंबर ये वाला है कि 2 3 F1 7 F2 बराबर 108, ये समीकरण नंबर 2 है। अब देखिए दोनों समीकरण में से एक अक्षर आपका कटना चाहिए, तो इसको कटाने के लिए क्या करेंगे कि लिखेंगे समीकरण नंबर 1 में 3 से गुणा कर लीजिए। तो लिखेंगे समीकरण नंबर 1 गुणे 3, सिर्फ 3 लिखेंगे। इसका मतलब समीकरण 1 में 3 से गुणा करेंगे तो 3 F1 plus 3 F2 और 3 से करेंगे 3 दूना के 60, 20 3 60 हो जाएगा। ये समीकरण नंबर 1 वाला था। यहाँ पे 3 F1 plus 7 F2 बराबर 108, ये समीकरण नंबर 2 है। अब देखिए इस समीकरण को कैसे हल करेंगे, देखिए F1 F1 बराबर भी है लेकिन प्लस प्लस है, तो यहाँ पे लिखेंगे घटाने पर, घटाने पर। अब जब घटाने पर लिखते हैं तो नीचे का चिन्ह बदल जाता है, तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा। देखिए 3 में से 3 गया 0, तो ये कट जाएगा पूरा। यहाँ 7 में से 3 घटाएंगे तो माइनस कितना बचेगा, 4 F2 बचेगा। अब 108 में से 6 घटा लीजिए तो यहाँ पे 8 बचेगा और 10 में से 6 गया 4 बचेगा, माइनस बचेगा। देखिए माइनस से माइनस कट जाएगा तो F2 बराबर कितना हो जाएगा 48 बटा के 4। अब देखिए F2 बराबर कितना हो जाएगा, 4 से कटा लीजिए, 4 1 4, 4 दूना के 8, कुल मिला के 12 आएगा। तो F2 का मान तो आया आपका 12। चलिए F2 का मान तो किसी तरह पता कर लीजिए कि F2 का मान आया 12। यहाँ पे सवाल देख सकते हैं, 4 से कटाएंगे 12 बार में, यहाँ पे 12 आ जाएगा। अभी F1 का मान ज्ञात करना है तो आप क्या कीजिएगा, जो समीकरण यहाँ पे माने हैं इसी में रख लीजिएगा। लिखिएगा समीकरण 1 में, समीकरण 1 में F2 बराबर 12 रखने पर, जब भी रखिएगा तो पहले समीकरण को लिखिएगा, कौन सा समीकरण में रखना है। F1 plus F2 बराबर कितना है 20, यह समीकरण नंबर 1 है। तो F2 की जगह कितना रखना है, 12 रखना है। तो यहाँ पे F1 हुआ प्लस F2 की जगह पे 12 रख लीजिए, यहाँ पे हो गया 20। तो F1 बराबर कितना हो गया, तो 20 20 पक्षांतर करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस होगा, -12। अब घटा लीजिए तो F2 का मान कितना हो जाएगा आपका, F1 का मान कितना होगा, F1 का मान होगा आपका 8, ठीक है। तो इस प्रकार से F1 का मान पता चल गया कि 8 होगा। अब यहाँ पे आंसर कैसे लिखेंगे, तो आप नीचे इसके लाइन के लिखिएगा, ठीक है, इस लाइन के नीचे लिखिएगा आप। तो कैसे लिखेंगे, तो F1 बराबर आपका आंसर आया 8 और F2 बराबर आपका आंसर कितना आया है, देखिए F2 का आया 12 12। तो इस प्रकार से ये आंसर हुआ, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जितना भी ये पेपर था आप सभी को कराए हैं, इन सभी क्वेश्चनों को आप जरूर प्रैक्टिस करके चले जाइएगा। 100% इसमें से मैक्सिमम सवाल आपको बोर्ड के एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा और जितना फार्मूला बताएं उन फार्मूलों को भी जरूर ध्यान दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। फ्रेंड्स, एक चीज़ और बता दें कि आपको मैराथन क्लास एक और लाने वाले हैं जिसमें आपको 2019 से लेकर 2023 तक जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न पूछे गए हैं सभी प्रश्न आपको कराने वाले हैं। तो उस मैराथन क्लास को आप जरूर देखिएगा, ठीक है। पेपर देने से पहले उस मैराथन क्लास को भी देख लेते हैं तो उसमें से एक क्वेश्चन भी आपका बहुविकल्पी प्रश्न नहीं इधर उधर होगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो अपना राय इस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर कीजिएगा।